Hello dear students, learner, welcome to Utkarsh engineers classes और आप सब लोगों का उत्कर्ष परिवार में स्वागत है। और मैं शहनवाज अहमद आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एप्लीकेशन ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। तो देखिए हम लोग जल्दी से अब जुड़ जाएंगे, सब लोग जुड़ जाइए, जल्दी से लाइव आ जाइए और हम लोग शुरू करेंगे अपना जो सब्जेक्ट वो होगा एप्लीकेशन ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। और एप्लीकेशन ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में भी आज हम लोग जो सब्जेक्ट यहाँ पर स्टडी करेंगे वो होगा Refrigeration और Air Conditioning। सबसे पहले हम आपको Refrigeration और Air Conditioning को पढ़ाने वाले हैं और उसके बाद हम लोग जो नेक्स्ट सब्जेक्ट पढ़ेंगे वो होगा पावर प्लांट, then हम लोग पढ़ेंगे आईसी इंजन। तो हम आप लोगों को पूरा का पूरा एप्लीकेशन ऑफ थर्मोडायनेमिक्स पढ़ाने वाले हैं। अब तक हम लोगों ने बेसिक थर्मोडायनेमिक्स को डिटेल में देखा था। जल्दी से आप लोग लाइव हो जाओ, जुड़ जाओ और हम लोग आज से अपना सब्जेक्ट शुरू करने वाले हैं। Good morning to all of you, good morning, good morning, good morning to all of you. चलिए बहुत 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 शुक्रिया आप लोगों का जुड़ने के लिए। जल्दी से हम लोग जुड़ेंगे और आज से हम लोग जो सब्जेक्ट शुरू करने वाले हैं वो सब्जेक्ट है आपका एप्लीकेशन ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। और my dear, अब तक हम लोगों ने देखो बेसिक थर्मोडायनेमिक्स को पढ़ा होगा और मैं उम्मीद करके चल रहा हूं कि आप सब लोग यहां से जितने लोग लाइव हैं ये सारे लोग बेसिक थर्मो को पढ़ करके आए होंगे या देख चुके होंगे बेसिक थर्मो का लेक्चर। क्योंकि देखो एप्लीकेशन ऑफ थर्मोडायनेमिक्स को अगर सीखना है तो नाम से ही समझो, एप्लीकेशन ऑफ थर्मोडायनेमिक्स यानी कि आपको बेसिक थर्मोडायनेमिक्स में मैंने जो भी सिखाया है, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस को बताया है, आज हम लोग आज से उन रूल एंड रेगुलेशंस को क्या करना सीखेंगे, अप्लाई करना सीखेंगे कि हम लोग अपने प्रैक्टिकल सिस्टम में किस तरीके से यूज करते हैं। क्लियर है? ठीक है। <clears throat> बेसिक थर्मोडायनेमिक्स बिल्कुल बिल्कुल, don't worry don't worry Sant Meena, basic thermo जैसा आपका पूरा का पूरा कंप्लीट किया गया है, आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी बेसिक थर्मो में, ठीक है। उसी तरीके से बिल्कुल हम लोग आज से एप्लीकेशन ऑफ थर्मोडायनेमिक्स शुरू करेंगे। तो आज जो हम लोग आपको सब्जेक्ट शुरू करने वाले हैं my dear, वो होगा आपका Refrigeration and Air Conditioning। तो देखो आज हम पहला सब्जेक्ट आपको आरएसी, बेसिकली एप्लीकेशन में देखो तीन सब्जेक्ट हम लोग पढ़ेंगे, RAC, power plant and IC engine. और आपको बता दिया जाए कि आपके किसी भी एसएससी के पेपर देख लो या आरआरबी का पेपर जब आएगा तब देख लेना, या फिर कोई भी आपको बेसिक लेवल का जेई का पेपर होगा उसमें एप्लीकेशन ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से क्वेश्चन काफी पूछे जाते हैं। और आपको बता दिया जाए कि आज जो हम लोग शुरू करेंगे ना Refrigeration Air Conditioning, इसका सिलेबस क्या होगा, हम लोग किस टॉपिक को कैसे पढ़ेंगे, ठीक है, और कौन सा टॉपिक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कौन इंपॉर्टेंट है और कौन एवरेज है, मतलब जो बहुत इंपॉर्टेंट है उसको पूरा ध्यान देना होगा। आपको पढ़ाएंगे सब कुछ, लेकिन ज्यादा फोकस कहां करना है ये हम लोगों को देखना बहुत जरूरी है, ठीक है।
बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे, बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे, डोंट वरी, ठीक है। चलिए तो आज हम लोग शुरू करेंगे कौन, Refrigeration and Air Conditioning. और बिलीव मी, आपको जो मजा आने वाला है सब्जेक्ट में वो आप फील करोगे, ठीक है। तो आज हम लोग शुरू करेंगे Refrigeration and Air Conditioning को। और सबसे पहले आज हम लोग थोड़ा सा इस पर बात करेंगे, किस पर, सिलेबस पर, कि आपको इसका सिलेबस क्या होगा, यानी कि हम लोगों को क्या पढ़ना है, ठीक है। हम लोगों को आपको इस तरीके से इसको स्टडी करना है, ठीक है। सिलेबस क्या होगा तो देखो, सबसे पहले जो हम लोग आज देखेंगे वो पढ़ेंगे बेसिक इंट्रोडक्शन ऑफ आरएसी, यानी कि Refrigeration और Air Conditioning जो है इनके बेसिक टर्म्स क्या होंगे। जैसे Refrigeration इफेक्ट का क्या मतलब होगा, Refrigeration की यूनिट क्या होगी, रेफ्रिजरेटर या हीट पंप किस बेसिक फंडामेंटल पर काम करता है, ठीक है। तो बिल्कुल इस तरीके से हम लोग देखेंगे। बिल्कुल अब सही है बच्चे, तबीयत बिल्कुल सही है, आप लोगों को देख के भी लग रहा होगा, एनर्जी लेवल से भी पता चल जाता है कि सर की तबीयत एकदम बिल्कुल ठीक हो चुकी है। थोड़ी सी वायरल हो गया था, आपको मौसम भी वैसा था, बट अब ठीक है, बिल्कुल सही है। अब हम लोग मजे के साथ पढ़ेंगे। तो देखो, सबसे पहले आज जो हम लोग देखेंगे वो होगा हमारा बेसिक इंट्रोडक्शन। बेसिक इंट्रोडक्शन में हम लोगों को उन टर्म्स के बारे में जानना है जो टर्म हमारे आरएसी के लिए जरूरी है, ठीक है। तो वो सारे टर्म्स हम लोग कहां पर सीखेंगे, यानी कि जो फाउंडेशन होगा सब्जेक्ट का वो यहां सीखेंगे। इसलिए आज का क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, एक दिन में बेसिक बहुत होता है। दूसरा जो आपको टॉपिक हम पढ़ाएंगे वो होगा आपका वीसीआरसी। वीसीआरसी का मतलब क्या है? वीसीआरसी का मतलब है वेपर कंप्रेशन Refrigeration साइकिल, ठीक है। और ये जो टॉपिक है ना, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में आता है, ठीक है। इससे क्वेश्चंस आते हैं बट बहुत ज्यादा भी नहीं, लेकिन हाँ इंपॉर्टेंट है। मतलब ऐसा भी नहीं कि क्वेश्चन ना के बराबर है, ऐसा भी नहीं कि क्वेश्चन बहुत ज्यादा है। तो अगला टॉपिक जो हम लोग पढ़ेंगे ना वो होगा वीसीआरसी। और वीसीआरसी लिखने का मतलब पूरा डिटेल में बात करेंगे, यानी इस पर टाइम लगेगा, ठीक है, क्लियर है। इसके बाद जो तीसरा सब्जेक्ट हम लोग पढ़ेंगे माय डियर, वीसीआरसी के बाद हम लोग तीसरा सब्जेक्ट जो पढ़ेंगे वो तीसरा सब्जेक्ट होगा आपका, सॉरी तीसरा टॉपिक जो होगा वो आपका होगा, आपका होगा गैस Refrigeration साइकिल, ठीक है। गैस Refrigeration साइकिल या जिसको आप क्या कहते हैं, बेल कॉलेमन साइकिल भी कहते हैं। तो हम लोग इसको यहां पढ़ेंगे। ये भी आपको, इससे भी क्वेश्चन, इसको इंपॉर्टेंट नहीं, एवरेज की कैटेगरी में रखिए, बहुत छोटे मोटे दो चार क्वेश्चन आते हैं, वो हम लोग जब पढ़ेंगे तो डिस्कस हो जाएगा। चौथा टॉपिक जो आप लोगों को पढ़ाया जाएगा वो टॉपिक जो होगा वो होगा आपका रेफ्रिजरेंट। देखो रेफ्रिजरेंट को हम अलग से इसलिए पढ़ाते हैं, ये भी आपको एवरेज के टॉपिक की कैटेगरी में आएगा। जनरली कभी-कभी छोटा मोटा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि रेफ्रिजरेंट जैसे आर इलेवन है या आर ट्वेल्व है या आर थर्टी टू है, इनका केमिकल फार्मूला क्या होता है। अरे लिखेंगे my dear, psychometry तो most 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 important topic है। बिना साइकोमेट्री के आरएसी का क्वेश्चन हिलेगा नहीं, क्योंकि सबसे ज्यादा क्वेश्चन अगर कहीं से आता है वो होता है साइकोमेट्री से। तो साइकोमेट्री मुझे पता है कि ये एक ऐसा टॉपिक है जो बुक में पढ़ के भी नहीं समझ में आता है, मुझे पता है, लेकिन बिलीव मी आपके साइकोमेट्री का क्वेश्चन इतना आसान कर देंगे कि आपको लगेगा कि अरे यही पढ़ना था क्या हमें, यही था, इतना आसान। तो घबराने की बात नहीं है, आपको साइकोमेट्री बहुत डिटेल में बताएंगे, बहुत जरूरी है वो, ठीक है। अगला टॉपिक होगा आपका Air Conditioning, ठीक है। अगला टॉपिक होगा Air Conditioning के मतलब Air Conditioning का क्या मतलब है, और इसी में हम लोग साइकोमेट्री को स्टडी करेंगे, ठीक है। तो Air Conditioning में ही हम लोग इसी के सब कैटेगरी में कौन सा टॉपिक हम लोग स्टडी करेंगे, साइकोमेट्री को, ठीक है। तो ये देखा जाए ना तो साइकोमेट्री जो है ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। This is your very very important topic, ठीक है। ये भी आपको पूछा जाता है, ये इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में आता है, ठीक है। रेफ्रिजरेंट एवरेज है, मतलब इनसे एवरेज क्वेश्चंस रहते हैं, बेसिक लेवल के क्वेश्चंस होंगे। तो इस तरीके से हम लोग इन सबको पढ़ेंगे my dear, यानी कि हमने पूरे के पूरे सब्जेक्ट को ना छह टॉपिक में बांटा है। ये मत सोचना कि छह टॉपिक में खत्म हो गया, अरे इसमें टाइम लगेगा। इन सबको जब स्टडी करेंगे हम लोग तो आपको साइकोमेट्री वगैरह इन सब में पूरा का पूरा, अरे बिल्कुल बिल्कुल गारंटीड वन मंथ में कंप्लीट हो जाएगा, बिल्कुल गारंटी वन मंथ के अंदर ही कंप्लीट हो जाएगा, घबराइए मत। क्योंकि हम आपको इस तरीके से पढ़ाएंगे कि आपके कम समय में ज्यादा से ज्यादा चीजें कवर हो जाए। तो इसीलिए हम आपको डायग्राम पहले से लेकर के आएंगे, आपको एनिमेशन पहले से लेके आएंगे, ताकि आपको वो चीज समझने में दिक्कत ना हो, ठीक है। तो घबराने की बात नहीं है, हम लोगों को सब का सब पूरा का पूरा टॉपिक क्या होगा, कंप्लीट होगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं अपना पहला टॉपिक आज जो हम लोग शुरू करेंगे साइकोमेट्री का, वो होगा बेसिक इंट्रोडक्शन। तो आज से हम लोग शुरू करने वाले हैं बेसिक इंट्रोडक्शन को, जिसमें हम लोग Refrigeration Air Conditioning की बात करेंगे, ठीक है। तो देखो सबसे पहले आज हम लोग बात करेंगे कि क्या होता है Refrigeration Air Conditioning. चूंकि हम लोग बेसिक थर्मोडायनेमिक्स में सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में मैंने पहले ही बताया था कि देखो हमने आपको बहुत सारे आरएसी के बेसिक को सेकंड लॉ में ही बता दिया है, ताकि जब हम लोग आरएसी पढ़ें तो उस पर बहुत ज्यादा डिस्कशन करने की जरूरत ना पड़े। हम लोगों को पहले से पता होना चाहिए कि हमारा रेफ्रिजरेटर क्या होता है, हमारा हीट पंप क्या होता है और ये किस प्रिंसिपल पे काम करता है और ये कैसे वर्क करेगा। तो हम लोगों को पता है कि देखो हमारा जो सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स होता है उसके दो पैरेलल स्टेटमेंट्स होते हैं।
एक होता है केल्विन प्लैंक्स स्टेटमेंट, एक होता है आपका क्लॉसियस स्टेटमेंट। तो हमें पता है ना कि सेकंड लॉ में दो स्टेटमेंट दिया गया है, एक क्लॉसियस दिया गया था, एक केल्विन प्लैंक्स दिया गया था। Kelvin Planck's statement heat engine के लिए दिया गया था, इसलिए यहां पर हम लोग उसका डिस्कशन नहीं करेंगे। लेकिन हाँ, क्लॉसियस स्टेटमेंट ये कहता था कि हम लोगों को लो टेम्परेचर रिजर्वायर से हाई टेम्परेचर रिजर्वायर की तरफ क्या करना है, हीट को ट्रांसफर करना है। और अगर हम किसी साइक्लिक डिवाइस में कर रहे हैं तो ऐसा करने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, कोई ना कोई वर्क इनपुट या एक्सटर्नल एनर्जी हम लोगों को उसको क्या करनी पड़ेगी, बाहर से कोई ऊर्जा प्रदान करनी पड़ेगी, देनी पड़ेगी। ये हम लोगों को पता था। और यही क्लॉसियस स्टेटमेंट से हम लोगों को दो चीजों के बारे में पता चलता है, एक कहलाता है आपको हीट पंप और दूसरा कहलाता है आपको रेफ्रिजरेटर। बिल्कुल सही, क्लॉसियस स्टेटमेंट से ही हम लोगों को रेफ्रिजरेटर और किसकी बात पता चलती है, हीट पंप की। और दोनों ही ये सिखाता है आपको कि लो टेम्परेचर से हीट निकाल करके हाई टेम्परेचर पर क्या करना, पहुंचाना। तो अब देखो, इसी को अगर हम लोग बेसिक एक मान लो रेफ्रिजरेशन सिस्टम की बात करें तो बेसिक रेफ्रिजरेशन सिस्टम में जो होता है, हमेशा याद रखो कुछ स्पेसिफिक डिवाइसेस होते हैं जो हम लोगों को पहले से पता होना चाहिए। जैसे यहां पर आपको लिखा गया कंडेंसर होना चाहिए, कंडेंसर, कंडेंसर होता है। इसके अलावा जो बेसिक डिवाइस है वो है आपका कंप्रेसर भी होना चाहिए, इवेपोरेटर होना चाहिए और एक्सपेंशन वाल्व होना चाहिए। बाकी सारी चीजें क्या है, इनके सपोर्ट में लगाई गई हैं। तो हमारा जो बेसिक रेफ्रिजरेटर होता है इनमें चार ये बेसिक डिवाइस होता है। एक होता है कंप्रेसर, दूसरा कंडेंसर, इवेपोरेटर और एक्सपेंशन वाल्व। देखो कंप्रेसर इसलिए लगाया जाता है ताकि हम लोग अपने रेफ्रिजरेंट को क्या कर सके, कंप्रेस करके उसको हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर पर पहुंचा सके। और कंडेंसर इसलिए होता है ताकि वो उससे हीट को क्या कर सके, लॉस कर सके। और थ्रोटल का काम ये होता है कि उसको हम लोग क्या कर सके, एक्सपैंड कर सके, क्योंकि जब हम एक्सपैंड करेंगे तो हमारा जो रेफ्रिजरेंट होगा वो एक दूसरे के साथ क्या होगा, एक्सपैंड करेगा, मतलब उसकी वॉल्यूम इंक्रीज करेगी तो उसका प्रेशर और टेम्परेचर क्या होगा, दोनों ही डिक्रीज करेगा। और टेम्परेचर इतना डिक्रीज कर जाना चाहिए कि रूम टेम्परेचर से कम हो जाएगा, तब वो जाकर के कहां से गुजरेगा, इवेपोरेटर से, और इवेपोरेटर रूम के साइड है, ठीक है। कन्वर्ट वेपर इनटू वाटर, ये सब, हाँ ठीक है, सब हम लोग डिस्कशन करेंगे। वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल जब देखेंगे ना, इसके बारे में डिटेल बात करेंगे। आज बस बेसिक बात कर रहे हैं कि देखो ये चार डिवाइसेस होगा, इन्हीं पर हम लोगों को काम करना है, ठीक है। और इवेपोरेटर ही क्या करता है, रूम से हीट को क्या करने का काम करता है, एक्सट्रैक्ट करने का काम करता है, निकालने का काम करता है। इसीलिए आपको जो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट होता है या कूलिंग इफेक्ट जो जनरेट करेगा वो कहाँ जनरेट करेगा, किसके कारण जनरेट करेगा, तो वो आपको एवेपोरेटर के कारण जनरेट करता है, ठीक है। तो चलिए यहीं पर हम लोग कुछ बेसिक टर्म्स की बात करेंगे, जिसमें सबसे पहला बेसिक टर्म्स आपको होता है बेसिकली कि आपको देखो यहाँ पे पहली बात तो एयर कंडीशनिंग और रेफ्रिजरेशन में हमने क्या लिखा है, डिफरेंस। इस डिफरेंस को छोड़ो, आप लोग बताओ मुझे कि आपको अगर कोई पूछे कि what is the difference between refrigerator और एयर कंडीशन, अगर मैं आपसे बोलूं कोई दिक्कत नहीं है, लिखवाऊंगा my dear, काहे घबराते हो। अभी बेसिक टर्म्स है तो हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि आप ये बताओ कि एसी में और फ्रिज में क्या डिफरेंस है। अगर तुमसे कोई ये पूछ दे कि एयर कंडीशन एंड रेफ्रिजरेटर दोनों में क्या डिफरेंस है, तो आप क्या बोलोगे? देखो सबसे पहली चीज याद रखो, एयर कंडीशन किस लिए बनाया गया? एयर कंडीशन जो है वो बनाया गया है बेसिकली किसके लिए? कंफर्ट कूलिंग के लिए, यानी कि आपके बॉडी को कंफर्ट फील हो, इसके लिए आपको क्या बनाया गया? एयर कंडीशन, ठीक है। लेकिन अगर कोई पूछता है आपसे रेफ्रिजरेटर या फ्रिज किस लिए बनाया, तो बताओ फ्रिज किस लिए बनाया, जल्दी से लिख के बताओ कमेंट में कि अगर कोई आपसे पूछता है कि रेफ्रिजरेटर यानी कि फ्रिज आप किस लिए बनाते हो, उसका मोटिव क्या है, क्योंकि जब तक मोटिव नहीं क्लियर होगा आपको ये नहीं समझ में आएगा। एसी ह्यूमन कंफर्ट के लिए बिल्कुल सही, और फ्रिज किस लिए बनाया गया है? फ्रिज के बारे में जब भी आपसे पूछा जाए आपको क्या बोलना है, ये कभी मत बोलना कि फूड को ठंडा रखने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए, या फिर पानी ठंडा करने के लिए, नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर आपको आइस नहीं होगा तो हम लोग पानी को ठंडा कर पाएंगे, क्योंकि देखो पानी ठंडा करना था आइस मिला के भी कर सकते हैं। किसी फूड को प्रिजर्व करना है आइस करके नहीं, वाटर कूलिंग के लिए। देखो मुझे पता था यही जवाब दोगे तुम लोग। अरे भाई पानी को ठंडा करना है, हम बर्फ खरीद के मिला देंगे, पानी ठंडा हो जाएगा, ठीक है। स्टोरेज को क्या करने के, के लिए, प्रिजर्व करने, कोल्ड करने के लिए, ना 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 ना, बिल्कुल ना। देखो बेसिकली एसी का काम है कंफर्ट कूलिंग और फ्रिज का काम है आइस मेकिंग। याद रखो, अगर मान लीजिए किसी भी चीज को ठंडा करना है तो क्या आप आइस के जरिए ठंडा नहीं कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। किसी चीज को प्रिजर्व करना है, आइस चारों तरफ से रख दो, प्रिजर्व हो जाएगा। लेकिन my dear ये आइस कैसे बनाओगे? इसीलिए हमेशा याद रखो, बिल्कुल सही, कि रेफ्रिजरेटर या फ्रिज का जो मोटिव है वो है आइस मेकिंग और एसी का मोटिव है कंफर्ट कूलिंग। इसीलिए अब ध्यान से देखो, एयर कंडीशन का जो स्विच होता है, ये स्विच है एयर कंडीशन का, ये जब आप अपने घर में देखोगे तो इसमें तुम देखोगे दो चीज, दो चीजें परफेक्टली दिखाई देंगी। पहली चीज टेम्परेचर को बढ़ाना, टेम्परेचर को घटाना, यानी कि टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हो। और क्या कर सकते हो, फै, फैन इसमें देखो लिखा रहेगा, फैन का स्विच। मतलब ये है कि एसी कंफर्ट कूलिंग के लिए है ना, इसीलिए देखना एसी का टेम्परेचर 18 डिग्री से नीचे नहीं ले जा सकते हो और 29 डिग्री से ऊपर नहीं ले जा सकते हो। तो आपको ये पता चला कि देखिए और दोनों ही काम किस पर करता है? एसी और रेफ्रिजरेटर दोनों ही काम किस पर करता है? दोनों ही सेम प्रिंसिपल पर काम करता है। Both are works on the principle of आपको वेपर कंप्रेशन Refrigeration साइकिल। दोनों ही वीसीआरसी पर काम कर रहा है, लेकिन दोनों का मोटिव अलग अलग है। एक को कंफर्ट कूलिंग के लिए बनाते हैं, इसीलिए एसी में देखना 18 डिग्री से नीचे टेम्परेचर नहीं होगा, लेकिन फ्रिज में बताओ टेम्परेचर कितना होता है। अगर तुम फ्रिज देखोगे तो फ्रिज के अंदर खोल के देखना एक छोटा सा स्विच होता है और उसमें टेम्परेचर कंट्रोल का लिखा होता है, लगभग लगभग आपको लिखा होता है माइनस दो या माइनस तीन से लेके छह डिग्री तक उसके अंदर रेंज होता है। याद आया कुछ? तो अब ये बताइए कि उसका रेंज उतना क्यों रखा गया है? क्योंकि भाई वो आइस मेकिंग के लिए बनाया गया है और आइस मेकिंग जो है कितने डिग्री पर होगा? वो होगा जीरो डिग्री पर। तो याद रखो हमेशा कि एसी और फ्रिज में सबसे बड़ा डिफरेंस क्या होता है? सबसे बड़ा डिफरेंस होता है कि एक को कंफर्ट कूलिंग के लिए बनाया गया है और एक को आपको बनाया गया है आइस मेकिंग के लिए। तो आप हमेशा याद रखो, ठीक है। तो बेसिकली आपको दोनों में ये मेजर डिफरेंस है, अदरवाइज देखोगे तो दोनों का प्रिंसिपल और फंडामेंटल क्या है, दोनों का प्रिंसिपल और फंडामेंटल क्या है, सेम ही है, ठीक है। तो आपको अगर देखोगे ना तो उसके में सारी चीजें जो दोनों के अंदर है वो बिल्कुल सेम चीजें हैं, इसीलिए एक में आप कह सकते हो कि इसको हम कूल या फूड को प्रिजर्व करने के लिए यूज कर सकते हैं, क्योंकि हम जब आइस बना सकते हैं तो उसको प्रिजर्व भी कर सकते हैं, ठीक है। तो एसी एंड फ्रिज में अगर देखोगे ना तो बहुत ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, बस उनके वर्किंग के आधार पर आपको क्या है डिफरेंसेस है, इसीलिए मैंने यहाँ पर डिफरेंस लिख लिया है। ये आप अपने से पढ़ सकते हो, इसमें कोई खास बात नहीं है, बिल्कुल सिंपल सी बातें हैं। तो डिफरेंस को आप अपने से देख लोगे। हिंदी इंग्लिश दोनों में इसलिए लिख दिया है कि जिनको हिंदी में दिखना है वो हिंदी में आपको समझ लेंगे, ठीक है। अब देखो आज जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बेसिकली, सबसे पहले हम लोगों को डिस्कशन करना है ये जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, वो है आपका Refrigeration इफेक्ट। देखो सबसे पहले याद रखो आरएसी में कि आपको कुछ टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए। पहला टर्म है आपका Refrigeration इफेक्ट। Refrigeration इफेक्ट को ही हम लोग एक और नाम से भी जान सकते हैं, जिसको हम लोग डिजायर्ड इफेक्ट भी कह सकते हैं। Refrigeration इफेक्ट को ही हम लोग डिजायर्ड इफेक्ट भी कह सकते हैं। तो आपको ये चीज ध्यान रखना है कि Refrigeration इफेक्ट या डिजायर्ड इफेक्ट दोनों एक ही चीज है, क्योंकि देखो सर आइस कैसे बनेगा? अरे भाई आइस कैसे बनेगा? आइस जब आप क्या करोगे, टेम्परेचर को जीरो डिग्री से नीचे या जीरो डिग्री तक ले जाओगे तो वाटर क्या होगा, वाटर के अंदर जो है जो भी हीट मौजूद थी वो आप वहां से निकालोगे। जब आप वहां से हीट निकालोगे my dear तो क्या होगा, मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर जो होंगे जो दूर दूर हैं वो एक दूसरे के क्या होंगे, करीब आएंगे, और करीब आने के बाद क्या होंगे, धीरे धीरे क्या होंगे, वो आपस में एक कोवैलेंट बॉन्ड का निर्माण करेंगे, और वो कोवैलेंट बॉन्ड जब बन जाएगा तो वाटर किस में तब्दील हो जाएगा, वो आइस में तब्दील हो जाएगा। और इस पर हम लोग बात करेंगे कि कैसे होगा, ठीक है, क्लियर है। अब देखो तो बेसिकली क्या है, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट किसको कहते हैं? रेफ्रिजरेशन इफेक्ट का मतलब ये होता है कि हम अपना डिजायर्ड इफेक्ट या हम अपना मोटिव फुलफिल करने के लिए उस रूम के अंदर से या उस स्टोरेज स्पेस से हम लोग जो हीट बाहर निकाल रहे हैं उस हीट को हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं डिजायर्ड इफेक्ट। इसीलिए हमने क्या लिखा है कि refrigeration effect means that cooling action should be done at the rate of heat absorption from any place in a cycle. जो कि एक साइकिल में हम लोग ठंडा करने के लिए रेट ऑफ हीट एक्सट्रैक्ट करते हैं, वही मेरा क्या होता है, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट होता है। क्लियर है my dear? तो अब देखो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट का मतलब ये हुआ कि आपको मोटिव के आधार पर आप अलग-अलग कह सकते हो कि मेरा रेफ्रिजरेशन इफेक्ट ये है, ठीक है। तो देखो अगर हम लोगों को हिंदी में देखा जाए तो देखो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट को क्या कहा जाता है, प्रशीतन प्रभाव कहा जाता है, ठीक है। ये कह रहा है कि किसी भी चक्र में, किसी चक्र में किसी भी स्थान से ऊष्मा अवशोषण की दर से शीतलन क्रिया की जानी चाहिए, और डेट अमाउंट ऑफ हीट क्या कहलाता है, वो कहलाता है आपका रेफ्रिजरेशन इफेक्ट। अब देखो एक चीज यहां पर, अगर आपको रेफ्रिजरेशन इफेक्ट के बारे में बात करनी है, हम यहां पर दो डिवाइस बता रहे हैं और दोनों के बारे में हम आपसे पूछेंगे कि बताइए कौन सा डिवाइस में रेफ्रिजरेशन इफेक्ट क्या होगा, किस डिवाइस में रेफ्रिजरेशन इफेक्ट क्या होगा, वो आपको बताना है, ठीक है। सपोज that मैंने एक क्या ले लिया, ये आपको दो रिजर्वायर ले लिया और इसके बीच में हमने क्या किया, एक साइक्लिक डिवाइस लिया और इस साइक्लिक डिवाइस को हमने क्या किया, कनेक्ट किया है, और यहाँ पर दो डिवाइस हम बना रहे हैं बेसिकली। देखिए एक आपको हम रेफ्रिजरेटर बनाएंगे, एक बनाएंगे हम आपको हीट पंप, और दोनों के लिए उनके मोटिव के आधार पर हम लोग बात करेंगे कि रेफ्रिजरेशन इफेक्ट क्या होना चाहिए और दोनों के लिए हमारा कूलिंग इफेक्ट या रेफ्रिजरेशन इफेक्ट के आधार पर हमारा वर्क इनपुट क्या होना चाहिए। देखो सपोज that ये मान लिया हमने कि रेफ्रिजरेटर है, यहां पर हमने माना टी लोअर है, यहां पर माना हमने टी हाइयर है, इसको काम करने के लिए हमें वर्क इनपुट देना पड़ेगा। ये मान लिया हमने क्या है, हीट पंप है, यहां पर आपका क्या है, टी लोअर है, ये क्या है आपका टी हाइयर है, और इसको भी काम करने के लिए आपको क्या देना पड़ेगा, वर्क इनपुट देना पड़ेगा। ठीक है, अब ये बताओ कि अगर ये रेफ्रिजरेटर है तो मैंने आपको बेसिक फंडामेंटल जो पढ़ाया है, आज हम लोग केवल उसको ब्रश अप कर रहे हैं ताकि आगे जाकर के हम लोगों को ये सब ना सीखना पड़े कि भाई रेफ्रिजरेशन इफेक्ट कौन सा है और सीओपी क्या होगा। ठीक है, तो देखो ये बताओ कि यहां से अगर हीट एब्जॉर्ब कर रहे हैं और वहां को दे रहे हैं, और ये डिवाइस कौन सा है, रेफ्रिजरेटर, तो मैंने क्या सिखाया था कि रेफ्रिजरेटर के केस में लोअर टेम्परेचर पर किसको रखा जाएगा, बताइए। अगर आपका ये रेफ्रिजरेटर है तो रेफ्रिजरेटर के केस में आप लोग लोअर टेम्परेचर पर किसको रखोगे, ये बताओ। लोअर टेम्परेचर पर आप किसको रखोगे, तो आप बताओगे कि लोअर टेम्परेचर पर हमको किसको रखने की जरूरत है। ठीक है, तो लोअर टेम्परेचर पर हम लोग किसको रखेंगे, जल्दी से बताओ। लो टेम्परेचर पर हम लोग किसको रखेंगे रेफ्रिजरेटर में? लो टेम्परेचर पर हम लोग रूम को लेते हैं या फिर हम लोग अपना स्टोरेज स्पेस रखते हैं कहाँ, लो टेम्परेचर पर रेफ्रिजरेटर के केस में। और हाई टेम्परेचर पर कौन होता है, हाई टेम्परेचर पर होता है सराउंडिंग। ठीक है, इसलिए यहां से जो हीट हम लोग बाहर निकाल रहे हैं ये हो जाता है आपका कौन सा इफेक्ट, ये होता है आपका रेफ्रिजरेशन इफेक्ट। ये इफेक्ट क्या होता है, ये होता है आपका रेफ्रिजरेशन इफेक्ट। लेकिन अगर हीट पंप होगा तो हीट पंप के केस में आपको, जब हम लोग हीट पंप की बात करेंगे तो हीट पंप के केस में भी डायरेक्शन यही रहेगा, हम लोगों को यहां से हीट निकालना है और यहां को देना है, लेकिन आपको लो टेम्परेचर पर कौन रहेगा हीट पंप के केस में, लो टेम्परेचर पर रहेगा सराउंडिंग, क्योंकि हीट पंप का इस्तेमाल हम लोग वहां करते हैं जहां बहुत ठंड पड़ती है। तो जहां बहुत ठंड है वहां हम अपने रूम को गर्म रखना चाहेंगे, ज्यादा टेम्परेचर पर रखना चाहेंगे, इसीलिए देखो सराउंडिंग ठंडा है, जबकि हम अपने रूम को या अपने स्टोरेज को गर्म रखना चाहेंगे, इसलिए मेरा रूम हीट पंप के केस में कहाँ रहेगा, हाई टेम्परेचर पर रहेगा। और हम लोगों का जो डिजायर्ड इफेक्ट है या जो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट है इस केस में वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी Q1 के बराबर। तो हम लोगों को ये पता चला कि हम लोग अपने डिवाइस के आधार पर रेफ्रिजरेशन इफेक्ट को क्या कर सकते हैं, बहुत ही आसानी के साथ क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं, और वो इस तरीके से लिखा जाएगा, ठीक है। और इसके साथ साथ हम लोगों को एक टर्म और होता है जिसको हम लोगों को जानने की जरूरत होती है, वो हम लोग कहते हैं क्या, वो हम लोग कहते हैं सीओपी के बारे में। यानी कि सीओपी क्या होता है, देखो यहाँ पर आपको लिखा है, हम लोग इसी के बारे में स्टडी करेंगे। सीओपी यानी कि कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, या फिर सीओपी को ही हम लोग क्या कहते हैं, सीओपी को ही हम लोग कहते हैं एक और नाम से जानते हैं जिसको हम लोग कहा जा कहते हैं energy performance ratio, energy performance ratio, ठीक है। याद रखना कि सीओपी का दूसरा नाम होता है एनर्जी परफॉर्मेंस रेशियो, या फिर आप क्या कहते हो ईपीआर। इसी को हम लोग एनर्जी परफॉर्मेंस रेशियो या फिर ईपीआर भी कहते हैं। और आपका जो सीओपी होता है वो सीओपी क्या होता है, सिंपल भाषा में हम लोगों को पता है कि जब भी हम लोग सीओपी की बात करते हैं, ये सीओपी हमेशा रेफ्रिजरेशन इफेक्ट अपॉन किसके बराबर होता है, अपॉन वर्क इनपुट के बराबर होता है। ये सारी जो छोटे-छोटे टर्म्स हैं हम लोग पहले भी जान चुके हैं, लेकिन दोबारा देख रहे हैं ताकि हम लोगों को आगे अगर जरूरत पड़े तो दोबारा से हम लोगों को सोचना ना पड़े। हाँ, याद रखना सीओपी का दूसरा नाम होता है ईपीआर, एनर्जी परफॉर्मेंस रेशियो, भूलना नहीं। कभी-कभी एग्जामिनेशन में लिख देगा एनर्जी परफॉर्मेंस रेशियो निकालिए, तो ये मत सोच लेना कि कुछ नया पूछा है उसने, उसने आपको सीओपी के बारे में पूछा है। और ये सीओपी जो होता है, या तो तुम इसको refrigeration effect upon work input लिख सकते हो, या फिर इसको तुम क्या लिख सकते हो, इसको तुम लिख सकते हो desired effect upon work input. इसको तुम डिजायर्ड इफेक्ट अपॉन क्या लिख सकते हो, वर्क इनपुट लिख सकते हो। और आप लोगों के लिए my dear एक बहुत ही इंपॉर्टेंट खुशखबरी की बात है, एक नोटिस की बात है, और वो ये है कि बहुत जल्द Utkarsh Engineers Classes ऑफलाइन में भी अपने सेंटर खोलने वाला है, ठीक है। और इसका सबसे पहला सेंटर जो आपको खुलने वाला है वो है आपको जयपुर में। और इसीलिए आपको ये चीज बताया जा रहा है कि जो लोग भी अगर जयपुर में अवेलेबल हैं तो वो आपको करियर गाइडिंग सेमिनार को अटेंड कर सकते हैं, जो कि 3 सितंबर को होगा, दोपहर में 2 बजे से होगा। और आपको इसका जो एड्रेस है वो एड्रेस क्या है, आपको हिंडन हाइट्स बिल्डिंग है जयपुर में, आपको वहां पर होगा। और आपको ऑफलाइन सेंटर में देखिए इन सारे क्लासेस को कराए जाएंगे। तो स्पेशली आपको gate, RPSC AE, SSC JE, RRB JE और भी जो भी आपको कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होंगे इंजीनियरिंग से रिलेटेड, उसके लिए फिलहाल के लिए अभी पहला सेंटर जो ऑन ओपन हो रहा है वो आपको जयपुर में खोला जा रहा है और उसके लिए 3 तारीख को सेमिनार है और उसके बाद से आपको क्लासेस चलेंगे। तो जो भी बच्चे आपको जयपुर में हैं, आप इस इंफॉर्मेशन को उनके लिए आप कह सकते हैं। बहुत जल्दी वहां भी आएंगे बच्चे, घबराओ मत, पूरे इंडिया में सेंटर खोला जाएगा, लेकिन धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा स्टेप के बाद, ठीक है, बिहार में आया जाएगा और पटना में सेंटर खोला जाएगा, ठीक है, घबराने की बात नहीं है, ठीक है। तो आपको हर जगह हम लोग आएंगे, टेंशन की बात नहीं है। लेकिन पहला सेमिनार जो हो रहा है, ये सेमिनार बेसिकली 2-3 चीजों के लिए इंपॉर्टेंट है। पहली चीज क्या है कि इसमें क्या है कि थोड़ा आपको करियर गाइडेंस को रिगार्डिंग भी आपको बात किया जाएगा कि आपके पास कौन-कौन से स्कोप्स हैं इंजीनियरिंग के बाद जिसमें आप अपने आप को एक्सप्लोर कर सकते हो, अपने आप को डेवलप कर सकते हो। एक तो वो होगा। दूसरा क्या होगा कि बच्चों को डिफरेंट एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बातें बताई जाएंगी कि आपको किस तरीके से पेपर होता है, क्या होता है, और आपको कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी प्रोवाइड किए जाएंगे जिससे कि आपको पता चलेगा कि आपको किस तरीके से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आते हैं और आपको स्कॉलरशिप टेस्ट वगैरह के लिए भी अनाउंसमेंट किया जाएगा, ठीक है। और पहला सेंटर आपको जयपुर में ही ओपन किया जा रहा है, तो आप सब लोगों में से जो भी लोग जयपुर में या राजस्थान में हैं या उनके फ्रेंड्स हैं, उनको आप लोग क्या कर सकते हैं, कन्वे कर सकते हैं। जी बिल्कुल, यूपी में भी खोला जाएगा बहुत जल्दी। हम लोग यूपी, बिहार सब जगह हम लोग सेंटर ओपन करेंगे, लेकिन फिलहाल अभी पहला सेंटर कहाँ ओपन हो रहा है, वो आपको जयपुर में ओपन हो रहा है। क्लियर है? तो चलिए हम लोग जो स्टडी कर रहे थे अब उसी पर बात करते हैं। तो जो लोग भी जयपुर में अवेलेबल हैं, आप लोग क्या कर सकते हैं, आप सब लोग आपको क्या कर सकते हैं, आप सब लोग अटेंड कर सकते हैं क्लासेस को, ठीक है। तो आप लोग सेमिनार अटेंड कर सकते हैं, आप लोगों के लिए बेनिफिशियल रहेगा। अब देखिए सीओपी की बात होती है ये, तो इसी सीओपी के आधार पर देखिए हम लोग अगर बात करें बेसिकली, तो हम लोग इसके लिए आपको सीओपी लिख सकते हैं। अगर हम लोग रेफ्रिजरेटर के लिए सीओपी लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, रेफ्रिजरेटर के लिए सीओपी क्या होगा, मेरा डिजायर्ड इफेक्ट कौन सा होगा, डिजायर्ड इफेक्ट होगा Q2 upon Q2 upon work input यानी कि WR। और WR को तुम क्या लिख सकते हो, WR को तुम लिख सकते हो, देखो यहां पर हम लोग ऐसा करते हैं कि इसको हम लोग Q1 लिखते हैं, ठीक है। तो WR को हम लोग लिख सकते हैं Q1 माइनस Q2। तो हम लोग COP ऑफ रेफ्रिजरेटर को कैसे लिखते थे, हम लोग COP ऑफ रेफ्रिजरेटर को लिखते थे Q2 upon Q1 minus Q2। And similarly अगर हम लोग COP ऑफ हीट पंप लिखते थे तो हम लोग कैसे लिखते थे, COP ऑफ हीट पंप को हम लोग लिखते थे Q1 upon Q1 minus Q2। ये हम लोगों को बेसिक फंडामेंटल पता था कि जब भी हम लोग सीओपी की बात करेंगे तो हम लोग इस तरीके से सीओपी को लिखेंगे। क्लियर है? चलिए, तो अब देखिए आपको सीओपी हम लोगों ने इस तरीके से लिखा है। सीओपी का डिफिनेशन क्या है वो सारी चीजें हम लोग ऑलरेडी जानते हैं, हम लोग इसलिए बहुत ज्यादा उस पर डिस्कशन नहीं कर रहे हैं। हम लोग सीधे अब यहाँ से बात करेंगे। एक इंपॉर्टेंट चीज जो हम लोगों ने सीखा था सीओपी के साथ, वो क्या सीखा था याद करो। हम लोगों को एक रिलेशन हम लोगों ने सीखा था कि सीओपी ऑफ हीट पंप बराबर होता है किसके, one plus COP of refrigerator which is equal to one upon efficiency of the heat engine. याद रखो कि ये रिलेशन आपको नहीं भूलना है, ये हम लोगों को याद रखना है। ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आपको ये मैंने लिखा है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इस पर आपको बहुत सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव के बनेंगे आने वाले में, ठीक है। और आपको न्यूमेरिकल भी बहुत सारे होंगे जो इससे हम लोग क्या करेंगे, बनाएंगे। तो देखो हम लोगों ने ये सीखा कि रेफ्रिजरेशन इफेक्ट क्या होता है, सीओपी क्या होता है, ठीक है, और सीओपी के बाद उनका रिलेशनशिप देखा। और इसी में हम लोग एक चीज और बात करेंगे कि रेफ्रिजरेंट क्या होता है। अलग से हम लोग रेफ्रिजरेंट को पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए रेफ्रिजरेंट किसको कहते हैं, तो रेफ्रिजरेंट वो वर्किंग फ्लूइड है जिसका इस्तेमाल हम लोग रेफ्रिजरेशन और एयर कंडीशनिंग में करते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं, रेफ्रिजरेंट कहते हैं। तो बेसिकली रेफ्रिजरेंट क्या है, ये आपका क्या है, वर्किंग फ्लूइड है, जो कि आप किसके अंदर इस्तेमाल कर रहे हो, जो कि आप इस्तेमाल कर रहे हो एयर कंडीशनिंग में और रेफ्रिजरेटर में अपने कूलिंग इफेक्ट या डिजायर्ड इफेक्ट को अचीव करने के लिए। तो जो वर्किंग फ्लूइड हम लोग यूज करते हैं उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को हम लोग रेफ्रिजरेंट कहते हैं। और रेफ्रिजरेंट के अंदर कौन-कौन सा कैटेगरी आता है, ये पूरा पूरा डिटेल हम लोग किस चैप्टर में पढ़ेंगे, रेफ्रिजरेंट में, कि रेफ्रिजरेंट कितने प्रकार के होते हैं, जिसमें हम आपको पढ़ाएंगे कि रेफ्रिजरेंट दो प्रकार के होते हैं। देखो आज बेसिकली हम ब्रीफ इंट्रोडक्शन बता रहे हैं किसमें क्या पढ़ेंगे और कितना पढ़ेंगे। तो रेफ्रिजरेंट में सबसे पहले हम आपको सिखाएंगे कि देखो रेफ्रिजरेंट कितने प्रकार के होते हैं।
फिर आपको सिखाएंगे कि रेफ्रिजरेंट का नाम कैसे रखा जाता है, यानी कि आपके बुक में लिख देता आर इलेवन, ये आर इलेवन का क्या मतलब है, किसको कहते हैं आर इलेवन। आपको लिख देता है आर वन थर्टी फोर, आपको लिख देता है आर ट्वेंटी टू, आर ट्वेल्व। तो हम लोगों को पता ये चलेगा कि रेफ्रिजरेंट का डेजिग्नेशन हम लोग कैसे देते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा फिर हम लोग सीखेंगे कि रेफ्रिजरेंट की क्या प्रॉपर्टीज होनी चाहिए। रेफ्रिजरेंट जैसे नॉन टॉक्सिक होना चाहिए, इनफ्लेमेबल होना चाहिए, उनका फ्रीजिंग पॉइंट क्या होना चाहिए, बॉइलिंग पॉइंट क्या होना चाहिए, ये सब हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। अब इसमें यहाँ पर एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, एक चीज और बची है जो कि आपको बहुत जरूरी है आपको पता होना, वो है आपका, ध्यान से देखो, वो है आपको, देखो यहाँ पर हम लोगों ने रेफ्रिजरेटर का देखो फिगर बना के रखा है। आप अपने रेफ्रिजरेटर के पीछे अगर देखोगे, क्योंकि देखो जो भी डिवाइसेस तुम लोग पढ़ रहे हो ना वो आपके रेफ्रिजरेटर में लगा होता है। आप अपने फ्रिज के पीछे में देखना, यहाँ पर एक गोल सा पंप जैसा कुछ लगा होता है, यही होता है कंप्रेसर, ठीक है। और ये जो कॉइल्स होते हैं, इन कॉइल्स को देखना तुम, तो ये दोनों कॉइल्स जो होते हैं, ये कॉइल आपको क्या है, ये आपको कंडेंसर कॉइल है। और पीछे इन कॉइल्स के पास हाथ ले जाकर के देखोगे तो आपको दिखाई देगा कि ये काफी गर्म होता है, क्योंकि कंडेंसर क्या करता है, हीट को रिजेक्ट करने का काम करता है। इसीलिए आपके रेफ्रिजरेटर में देखो ये तो दिखाई देता है कंप्रेसर, और कंडेंसर भी डिफाइन दिखाई देगा। पीछे ही आपको यहाँ पर इसके पहले थोड़ा सा कंडेंसर के बाद आपको इसके अंदर यहाँ पर एक थ्रोटल वाल्व होता है, छोटा सा कैपिलरी ट्यूब जैसा कुछ लगा होता है, वही आपको थ्रोटल की तरह काम करता है। और इवेपोरेटर जो ट्यूब्स होता है ना, वो फ्रिज के अंदर होता है, वो फ्रिज के कहाँ होता है, अंदर होता है। और वही आपको क्या करता है, फ्रिज से लगातार जो एक्स्ट्रा हीट है ना उसको एब्जॉर्ब कर करके बाहर निकालता रहता है, ठीक है। और इसी चीज को अगर हम लोग देखेंगे तो ऐसे होता है, कोल्ड रिजर्वायर यहाँ है, रेफ्रिजरेटर है ये, ये हॉट रिजर्वायर है, वर्क इनपुट दे रहे हैं, क्यू लोअर ले रहा है, क्यू हायर यहाँ दे रहा है, ठीक है। तो आपको यहां से ये समझ में आया कि बेसिकली हमारा रेफ्रिजरेटर वो यही होता है। और आपको कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस तो हम लोग पहले भी देख चुके थे। हम लोग जो बात करेंगे अब, हम लोग बात करेंगे जो इंपॉर्टेंट थिंग है वो है आपका यूनिट ऑफ रेफ्रिजरेशन। देखो याद रखो, रेफ्रिजरेशन को नापने के लिए जो यूनिट का इस्तेमाल किया जाता है उसको कहा जाता है unit of refrigeration. Unit of refrigeration क्या होता है आप सब लोगों को पता है, ये बताइए यूनिट ऑफ रेफ्रिजरेशन क्या होता है?
देखिए कंप्रेसर का काम क्या है ना कि रेफ्रिजरेंट को कंप्रेस करके हाई प्रेशर पे पहुंचाना, क्यों करना है ये सारी चीजें, ये सारी चीजें डिस्कशन हम लोग करेंगे वेपर कंप्रेशन में। आज हम लोग इस पर डिस्कस नहीं कर रहे हैं कंप्रेसर कैसे काम कर रहा है, इन सब पे नहीं, ये हम लोग वेपर कंप्रेशन Refrigeration साइकिल में बात करेंगे। आज हम केवल बेसिक टर्म्स को देख रहे हैं, ये ये चीजें होती हैं, ठीक है। तो यूनिट ऑफ Refrigeration जो होता है वो होता है आपका टन ऑफ Refrigeration। वो क्या होता है आपका? टन ऑफ Refrigeration होता है। तो यूनिट ऑफ Refrigeration क्या होता है? टन ऑफ Refrigeration होता है, जिसको शॉर्टकट में किससे डिनोट करते हैं? टी आर से डिनोट करते हैं। और ये जो टन ऑफ Refrigeration है इसका क्या मतलब है? देखिए एक टन वाटर ले लीजिए, ठीक है, आप क्या कर सकते हैं, द रेटिंग फॉर Refrigeration जो होता है उसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं? जो रेटिंग होता है Refrigeration के लिए उसको हम लोग रेट ऑफ हीट रिमूवल से डिनोट करते हैं, और उसको हम लोग यूनिट ऑफ Refrigeration कहते हैं, जो कि हम लोग टन ऑफ Refrigeration के फॉर्म में लिखेंगे। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि हमने क्या किया, वन टन वाटर ले लिया जीरो डिग्री सेल्सियस पर, और उस वन टन वाटर जो कि जीरो डिग्री सेल्सियस पे था उसको वन टन आइस बनाना है जीरो डिग्री सेल्सियस पर। तो 24 घंटे में हमको उस one ton zero degree Celsius of water में से कितना हीट क्या करना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा, ठीक है। हाँ, डबल डोर में इसलिए दो होता है बच्चे, उसके पीछे रीजन बता रहे हैं, क्योंकि उसने डबल डोर में आपको फ्रीजर को अलग रखा है और आपको फूड के प्रिजर्वेशन के लिए अलग डोर रखा है, अलग चैम्बर रखा है। तो फ्रीजर जो होता है ना, फ्रीजर में तो जीरो डिग्री पर ही आइस जमेगा। वो आइस जमाने के लिए मतलब उसने क्या किया, आइस जमाने के लिए एक डेडिकेटेड चैम्बर दे दिया और फूड को प्रिजर्व करने के लिए डेडिकेटेड क्या कर दिया, एक चैम्बर दे दिया, ठीक है। दस mechanical engineering क्लास स्टार्ट करें सर प्लीज। अरे माय डियर सुनो, आपको जो डीआरडीओ का जो एग्जाम है ना बेटे, उसका जो सिलेबस है और ये जो SSC JE का सिलेबस है सेम ही है। आपको क्या करना है, आपको अलग से हर चीज को अगर क्लास करने लगोगे तो टाइम भी तो चौबीस घंटा है ना। देखो स्टैंडर्ड सिलेबस क्या है, जेई का स्टैंडर्ड सिलेबस है SSC JE वाला, ठीक है। बेसिक थर्मो हो गया, वहां से बेसिक करना है। फिर आपको इकतीस तारीख से आपको अनाउंस हो ही गया होगा, आप लोगों को पता होगा कि हम लोग प्रीवियस ईयर SSC JE के क्वेश्चन सीरीज और मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सीरीज लेके आ रहे हैं। तो क्वेश्चन का प्रैक्टिस कहां से हो जाएगा? आपको जो कार्यशाला शुरू करने वाले हैं हम लोग, उसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को सॉल्व कराएंगे, वहां से आपका क्वेश्चन प्रैक्टिस हो जाएगा। और ऐसा नहीं कि केवल SSC JE के क्वेश्चंस उसमें होंगे, नहीं नहीं नहीं, अगर चालीस क्वेश्चन है तो पच्चीस क्वेश्चन SSC JE का अगर हुआ तो पंद्रह क्वेश्चन वो क्वेश्चन होंगे जिनके आने के चांसेस बहुत हैं, मतलब मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को भी उसमें डाला जाएगा, ठीक है।
डबल डोर में मोर पावर, हाँ डबल डोर का ऑब्वियस सी बात है पावर कंजम्पशन अलग अलग होता है, ठीक है, बिल्कुल। अब देखिए तो बेसिकली आपको क्या होगा कि वहां से आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेंगे और यहाँ आपको कॉन्सेप्ट पढ़ाया जा रहा है, यहाँ से आप कॉन्सेप्ट पढ़ लेंगे, ठीक है। हाँ बिल्कुल, एप्लीकेशन भी थर्मो की ही तरह होगा। अरे आज पहला दिन है ना, तो पावर प्लांट भी होगा भाई। अरे my dear आप लोग लेट हो गए हो शायद। सुनो मैंने क्या बोला, एप्लीकेशन ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से सबसे पहले हम आपको क्या पढ़ाएंगे, सबसे पहले हम आपको पढ़ाएंगे Refrigeration Air Conditioning. उसके बाद हम क्या पढ़ाएंगे, उसके बाद हम आपको पढ़ाएंगे पावर प्लांट इंजीनियरिंग, ठीक है। और ऐसा नहीं है यहाँ की बहुत जल्दी होगा, यहाँ आठ दस दिन चलेगा आरएसी, ऐसा नहीं कि दो दिन में आरएसी खत्म होगा ना, दस दिन कम से कम चलेगा, सात आठ आठ दिन दस दिन आरएसी चलेगा, ठीक है। तो आरएसी पूरा कंप्लीट हो जाएगा। फिर उसी तरीके से दस दिन बारह दिन लगभग पावर प्लांट चलेगा और फिर आईसी इंजन चलेगा। तो आपको इस पर टाइम लगेगा, इसलिए आप लोगों को उसी हिसाब से देखना है, ठीक है। हाँ बिल्कुल कराएंगे, घबराइए मत, और पूरा डिटेल में कराएंगे, ठीक है। चलिए, तो आपको क्या पता चला कि आपको रेफ्रिजरेशन को मेजर करने के लिए जो हम लोग यूनिट का इस्तेमाल करते हैं वो क्या होता है, वो होता है आपका टन ऑफ Refrigeration। और टन ऑफ Refrigeration क्या है, टन ऑफ Refrigeration का मतलब ये होता है कि 1000 केजी, क्योंकि एक टन में 1000 किलो होता है, 1000 केजी वाटर ले लीजिए 0 डिग्री सेल्सियस पर, और उस 1000 केजी वाटर जो कि 0 डिग्री सेल्सियस पर था उसी को आपको 1 ton of ice at 0 degree Celsius में कन्वर्ट करना है। और कितने देर में कन्वर्ट करना है, 24 घंटे में कन्वर्ट करना है, एक दिन में कन्वर्ट करना है। तो इसके लिए आप जो उसमें से हीट एक्सट्रैक्ट करोगे वो जो अमाउंट ऑफ हीट होगा उसी को आप क्या कहते हो, टन ऑफ Refrigeration कहते हो। उसी को आप क्या कहते हो, टन ऑफ Refrigeration कहते हो। इसीलिए देखो जब बाजार में तुम एसी खरीदने जाते हो तो तुम क्या बोलते हो, तुम कहते हो ना कि सर एक टन का एसी दे दो या डेढ़ टन का एसी दो, 1.5 टन का या 2 टन का एसी है। तो ये जो टन ऑफ Refrigeration है वो यही बता रहा है कि आपको 24 घंटे में वो एसी इतना हीट उस रूम से क्या कर सकता है, निकाल सकता है, जितना यहां पर ये वैल्यू आने वाला है, ठीक है। और जल्दी से कमेंट में लिख करके बताओ कि 1 टन ऑफ Refrigeration कितने के बराबर होता है, तब हम आपको यहां पर बताएंगे कि वो कितने के बराबर होता है और इतने के बराबर कैसे आता है, ठीक है। देखिए तो आपको 1 टन ऑफ Refrigeration की हम लोगों को बात करनी है। जल्दी से लिख के बताओ कि 1 टन ऑफ Refrigeration कितने के बराबर होता है। आप सब लोग जल्दी से बताओ कि 1 टन ऑफ Refrigeration कितने के बराबर होता है। तो इसी चीज को देखो आपको लिखा गया है, ध्यान से देखो One ton of refrigeration is defined as the amount of refrigeration effect या heat transfer rate produced during the uniform melting of one ton of ice. एक टन आइस ले लो चाहे एक टन वाटर ले लो, और उसको वाटर में कन्वर्ट करने के लिए या आइस में कन्वर्ट करने के लिए 24 घंटे में जो आपको अमाउंट ऑफ हीट रेट चाहिए वो होता है, ठीक है, बिल्कुल सही, 3.5 किलो वाट। और ये 3.5 किलो वाट कैसे आता है? बेसिकली देखो वो 3.5 किलो वाट कैसे आता है, क्योंकि लेटेंट हीट ऑफ आइस कितना होता है, लेटेंट हीट ऑफ आइस होता है आपको 335 किलो 210। देखो 210 जूल पर मिनट है बच्चे, आप जब भी 210 लिखो वो आप किलो जूल पर मिनट लिखो, जूल नहीं है वो, किलो जूल पर मिनट है। क्यों? क्योंकि यहीं से देखो, आप अगर देखोगे तो यहीं से तुम कह सकते हो ना कि देखो 1 ton of refrigeration is equal to कितने के बराबर होता है, 3.5 किलो वाट। और किलो वाट का मतलब क्या है, किलो वाट का मतलब होता है 3.5, 3.5 किलो जूल पर सेकंड। ध्यान से देखो, मतलब ये है कि 1 टन का एसी जो होगा वो क्या करेगा, हर सेकंड में कितना अमाउंट ऑफ एनर्जी क्या कर सकता है, वहां से निकाल सकता है, तो वह है 3.5 किलो जूल एनर्जी प्रति सेकंड वहां से रिमूव कर सकता है। अब ये देखो ये पर सेकंड है ना, आपको इसको पर मिनट में कन्वर्ट करना है, क्या करोगे, 3.5 हो गया ना, सेकंड को मिनट में कन्वर्ट करना है, छोटे यूनिट को बड़ा यूनिट बनाना है, इसको 60 से क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, ये बन जाएगा किलो जूल पर मिनट में। देखो, और आपको 3.5 पॉइंट फाइव इंटू सिक्सटी करेंगे अगर हम लोग तो कितना हो जाएगा, ये हो गया आपको 10 से काट दिया, छह पचे तीस के जीरो हासिल तीन, छह तीन अठारह तीन इक्कीस, देखो 210 किलो जूल पर मिनट आया। हमेशा याद रखो यूनिट को सही से बोलना है, बिल्कुल सही। और इसी को अगर हम लोग 4.18 से डिवाइड मारेंगे तो ये किलो कैलोरी पर मिनट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। 1 टन इज इक्वल टू, हाँ लगभग लगभग आप देखो बेसिकली जो है यहाँ पर यही चीज मैंने कैलकुलेशन बताया है। देखो यहाँ पर हम लोग लेकिन जो ले रहे हैं यहाँ पर वन, ये टन ये वाला ले रहे हैं, टी ओ एन वाला, टी ओ एन एन ई वाला नहीं ले रहे हैं हम लोग, सिंपल टन ये वाला ले रहे हैं, दोनों में फर्क होता है, ठीक है। तो आपको 1 टन ऑफ Refrigeration को हम लोग इतना ले रहे हैं 24 घंटे में। जब इसको सॉल्व करते हैं तो एक मिनट में इतना आता है, जब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं तो अप्रोक्सीमेटली देखो यहाँ पर ये वैल्यू आ रहा है इतना, क्योंकि हम लोग कितना मान के चल रहे हैं, हम लोग थाउजेंड लेके चल रहे हैं ना। आप अगर चाहो तो 910 को भी लेकर के चल सकते हो। इसी को जब हम लोग सॉल्व करते हैं, देखो वन टन ऑफ Refrigeration को ये याद रखना, वन टन ऑफ Refrigeration को 3.5 किलोवाट या 1200 बीटीयू पर आवर के बराबर माना जाता है। बीटीयू जो है, बीटीयू का मतलब क्या होता है, ब्रिटिश थर्मल यूनिट। बीटीयू का मतलब होता है, ये भी यूनिट ऑफ हीट है, ब्रिटिश थर्मल यूनिट। तो याद रखिएगा कि बीटीयू में भी आपको पूछा जा सकता है, क्लियर है। तो आपको बेसिकली आप जो है 910 लेकर के चलो, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो हम लोग 1000 लेके आ रहे हैं तो कितना वैल्यू मिल रहा है, इतना मिल रहा है ना। आप 910 ले लो, कोई दिक्कत नहीं है उससे। इन जनरल जो हम लोग मान के चलते हैं वो कितना, हम लोग मान के चलते हैं कि वन टन ऑफ Refrigeration जो होगा वो हमेशा ही 3.5 किलोवाट या फिर ये आपको किसके बराबर होगा, ये आपको बराबर होगा 210 किलो जूल पर मिनट के, या फिर ये बराबर होगा 50 किलो कैलोरी पर मिनट के, या फिर इसी को तुम लिख सकते हो 12,000 बीटीयू पर आवर। एग्जामिनेशन में ये वाली वैल्यू भी आप लोगों को पूछ सकता है, इसलिए इसको ध्यान रखना है, ठीक है। तो आपको वन टन ऑफ Refrigeration का ये सब मतलब होता है। अब सुनो, मान लो सपोज that मैंने आपसे कहा कि आपके पास दो टन का एसी है, तो ये बताओ इस दो टन के एसी का क्या मतलब होगा। देखो इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको ये समझ आना चाहिए कि दो टन के एसी का क्या मतलब है, या मान लीजिए दस टन के एसी का क्या मतलब है। तो हम लोगों को अगर कोई ये कहता है कि मेरे पास जो रेफ्रिजरेटर है, अगर मान लो वो टू टन ऑफ Refrigeration का है, तो टू टन ऑफ Refrigeration का मतलब क्या हो गया, सेवन किलो वाट। और ये सेवन किलो वाट क्या है, इसका मतलब ये तो नंबर हो गया ना, ये तो वैल्यू हो गई, लेकिन ये सेवन किलो वाट किस चीज को बता रहा है? तो तुम कहोगे कि सर इसका मतलब ये हुआ कि ये सेवन किलो जूल पर सेकंड बता रहा है, मतलब ये कहीं ना कहीं ये बता रहा है कि आपका एसी या जो आपका फ्रिज है वो पर सेकंड में कितना Refrigeration इफेक्ट जनरेट करेगा, क्योंकि Refrigeration इफेक्ट का यूनिट क्या था, rate of heat extracted from the system. आप अपने सिस्टम से जो जिस रेट से हीट को क्या करना चाहते थे, निकालना चाहते थे डिजायर्ड इफेक्ट को पूरा करने के लिए, वही आपका क्या होता था, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट होता था। तो देखो अगर कभी तुमसे कोई कहता है कि दो टन का एसी है तो आपके दिमाग में क्या आना चाहिए कि सर इसका मतलब ये है कि ये एसी प्रति सेकंड कितना रेफ्रिजरेशन इफेक्ट जनरेट करेगा, तो वो आपको दो टन का मतलब है सेवन किलो जूल पर सेकंड इसका रेफ्रिजरेशन इफेक्ट दिया गया है। बिल्कुल बिल्कुल, कितना हीट निकाल रहा है और कितना हीट निकाल रहा है का मतलब क्या है, कितना हीट निकाल रहा है का मतलब है कि यही इसका क्या होगा, यही इसका रेफ्रिजरेशन इफेक्ट कहलाएगा। क्लियर है? ठीक है, इसी को हम लोग कह सकते हैं कि यही आपका क्या है, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट है। क्लियर हो गया? अब चलो यहां पर हम आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपैरिजन करने वाले हैं, क्योंकि ये सारी चीजें पहले पता होनी चाहिए। देखिए हम आपको क्या करने वाले हैं, हम आपको एक तरफ ले लेते हैं, मान लीजिए समर सीजन को, गर्मी का मौसम, एक तरफ हम गर्मी का मौसम ले लेते हैं और एक तरफ हम ले लेते हैं विंटर सीजन को, ठंड के मौसम को। ठीक है, ये बताइए आपसे अगर कोई कहता है कि गर्मी का मौसम है और ठंड का मौसम है और दोनों ही मौसम में आपको सीओपी ऑफ रेफ्रिजरेटर की बात करनी है, सीओपी ऑफ रेफ्रिजरेटर की बात करनी है और आपको कंपेयर करना है किससे, आपको इन दोनों ही मौसम में कंपेयर करना है कि कौन ज्यादा होगा, क्या पावर कंजम्पशन और हीट एग्जिट रेट। देखो पावर कंजम्पशन ये नहीं होता है, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट होता है। टन ऑफ रेफ्रिजरेशन जो है ये आपको रेफ्रिजरेशन इफेक्ट को बताता है, पावर कंजम्पशन को नहीं बताता है। पावर कंजम्पशन का मतलब है कि कितना एनर्जी लेगा, दैट is की इलेक्ट्रिसिटी कितना कंज्यूम करेगा। तो टन ऑफ रेफ्रिजरेशन वो कूलिंग इफेक्ट को बता रहा है, इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन को नहीं बता रहा है। पहले सुन लो, ठीक है। तो मान लो अगर हम कह देते कि एक एसी है जो कि दस टन का है और उसमें इतना इतना फंडा है, तो पावर कंजम्पशन निकालो, तो आपको ये दस टन जो है ना रेफ्रिजरेशन इफेक्ट है, पावर कंजम्पशन नहीं है। पावर कंजम्पशन इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन को बोला जाता है। क्लियर है? <clears throat> अब देखो ये बताइए कि अगर आपको ये करना है तो कैसे करोगे। आप लोगों को एक चीज याद रखना है, वो क्या याद रखना है कि देखो इसको समझने के लिए आपको एक चीज ये याद रखना है कि यहां पर जो हम लोग फार्मूला ये बात कर रहे थे, ये फार्मूलाज जो था एसी का, फ्रिज का जो भी था, देखो ये फार्मूला हम लोग जो यूज कर रहे थे ये किसके लिए था, ये तो वैलिड होता है किसके लिए, वैलिड फॉर <clears throat> रिवर्सिबल एंड इरिवर्सिबल दोनों के लिए होता है। लेकिन अगर हम लोग टेम्परेचर लिमिट वाला इस्तेमाल कर रहे हैं फार्मूला, तो वो फार्मूला आपको किसके लिए वैलिड होगा? वो फार्मूला वैलिड होगा आपको रेफ्रिजरेटर और किसके लिए? रिवर्सिबल के लिए। तो अब आप ध्यान से सुनो, अगर हम लोग सीओपी की बात करेंगे तो सीओपी का फार्मूला क्या होता है? होता है T lower upon T higher minus T lower, ठीक है। यहां भी हम लिख सकते हैं T lower upon T higher minus T lower. अगर तुमसे कोई पूछ ले कि ये बताइए कि तुम्हारा फ्रिज गर्मी के सीजन में ज्यादा सीओपी देगा कि ठंड के सीजन में ज्यादा सीओपी देगा, या गर्मी के सीजन में ज्यादा बिजली का बिल आएगा कि ठंड के मौसम में ज्यादा बिजली का बिल आएगा आपके फ्रिज का, मान लो। तो ये बताओ, हम लोग रेफ्रिजरेटर की बात कर रहे हैं ना, और हम लोगों ने क्या सीखा है? हमने सीखा है कि जो रेफ्रिजरेटर होता है इसका मोटिव क्या होता है? इसका मोटिव होता है आइस मेकिंग। इसका मोटिव क्या होता है? बर्फ बनाना। ये बताओ बर्फ बनेगा कब? जब टी लोअर कम से कम कहां पर होगा? जीरो डिग्री सेल्सियस पर होगा। तो यहां पर चाहे ठंड का मौसम हो चाहे गर्मी का मौसम हो, दोनों ही के मौसम में आपको आइस कितने पर बनेगा? आइस तो जीरो पर बनेगा। तो आप कहोगे कि यहां भी मेरा टी लोअर कितना होना चाहिए? Zero degree Celsius. अब ध्यान से देखो, हम समर सीजन की बात कर रहे हैं और विंटर की, और दोनों में टी लोअर का वैल्यू क्या है? फिक्स है ना। लेकिन आपको समर सीजन में टी हाइयर कितना है? टी हाइयर है 35 डिग्री सेल्सियस, और विंटर सीजन में हायर टेम्परेचर या सराउंडिंग का टेम्परेचर है 15 डिग्री सेल्सियस। ये तो हम लोगों को समझ आ रहा है ना कि गर्मी के सीजन में बाहर का तापमान 35-40 होगा, ठंड में आपको 15 डिग्री होगा। तो यहां से आपको एक चीज पता चला क्या, कि अगर हम सीओपी ऑफ रेफ्रिजरेटर निकाल रहे हैं और किस सीजन में निकाल रहे हैं? समर सीजन में, ध्यान से देखना, T lower upon T higher minus T lower. T lower दोनों में देखो ध्यान से, चाहे तुम विंटर में लो चाहे तुम समर में लो, टी लोअर फिक्स है, लेकिन समर सीजन का टी हाइयर ज्यादा है। तो तुम कहोगे कि सर समर सीजन में अगर ये टी हाइयर ज्यादा है, ये बताओ लोअर है फिक्स, लोअर था जीरो, टी हाइयर था पैंतीस, तो ये पैंतीस है, है ठीक है, और ये इसके कंपैरिजन में ज्यादा है ना विंटर के कंपैरिजन में, यानी कि लोअर ज्यादा होगा तो ये हाइयर ज्यादा होगा तो ये नीचे वाला बढ़ जाएगा, ये बढ़ेगा तो सीओपी इसका क्या होगा, घट जाएगा। तो यहीं से एक चीज आपको पता चली कि COP ऑफ रेफ्रिजरेटर समर सीजन में क्या होता है, कम आता है, जबकि सीओपी ऑफ रेफ्रिजरेटर किस सीजन में, विंटर सीजन में ज्यादा होता है। और इसी वजह से बिजली का बिल आपको गर्मी के मौसम में ज्यादा आएगा, ठंड के मौसम में कम आएगा। ठीक है, तो ये आपको बिल्कुल समर सीजन में ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेगा। और ये क्वेश्चन आपको डायरेक्ट एग्जाम में पूछ लेगा कि ये बताइए summer season and winter season में अगर हम लोग कंपैरिजन करें सीओपी का तो कौन से मौसम में कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस ज्यादा आता है या मशीन आपका ज्यादा अच्छा काम करता है। COP decreases in summer season, बिल्कुल सही। तो आपको ये रिजल्ट यहां से मिल गया, ये आपको एग्जामिनेशन में आएगा तो आप डायरेक्टली बता सकते हो। अब इसी के आधार पर एक और कंपैरिजन कर लेते हैं। मान लो इस बार हम एक तरफ लिख देते हैं एयर कंडीशन और एक तरफ लिख देते हैं हम किसको, एक तरफ लिख देते हैं रेफ्रिजरेटर को। ये बताओ कभी आपसे कोई कंपैरिजन करने के लिए कहे और कहे कि आपको एसी और फ्रिज दोनों के बीच में कंपैरिजन करना है कि किसकी सीओपी ज्यादा होगी और किसकी सीओपी कम होगी, ठीक है। तो देखो अगर हम लोग एसी की बात करेंगे तो हम लोग लिखेंगे सीओपी ऑफ एसी, ये क्या होगा, ये भी मेरा T lower upon T higher minus T lower ही होगा। और इसको भी हम लोग क्या लिखेंगे, सीओपी ऑफ रेफ्रिजरेटर, और ये भी आपको क्या होगा, T lower upon T higher minus T lower ही होगा। दोनों का फार्मूला सेम है। लेकिन एसी जो है, एसी किस लिए बनाया गया है, ये बनाया गया है कंफर्ट कूलिंग के लिए। और ये बताइए कंफर्ट कूलिंग अगर आपको करना है तो आपको टी आपको लोअर कितना होना चाहिए, क्योंकि और देखो जब दो अलग अलग डिवाइस को कंपेयर करो, मौसम नहीं बदलना है, दोनों का सेम वेदर होना चाहिए, यानी दोनों को अगल बगल रख के हम कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है। मतलब ये भी गर्मी के दिन में है, ये भी गर्मी के दिन में है। तो टी लोअर एसी में कितना होगा, ह्यूमन का कंफर्ट कहां से कहां तक होता है, 21 से 27 डिग्री के बीच में। तो टी लोअर को यहां 18 पर मेंटेन रखते हैं, जबकि टी हाइयर कितना होगा, गर्मी का दिन है 40 डिग्री पर है। जबकि रेफ्रिजरेटर को हम लोग किस लिए बनाते हैं, रेफ्रिजरेटर को बनाते हैं आइस मेकिंग के लिए। और आइस मेकिंग का मतलब क्या है, इसका टी लोअर कम से कम कितना रखना है, जीरो पर। मौसम सेम है तो हायर टेम्परेचर दोनों के लिए कितना होगा, 40 डिग्री। अब ये बताइए क्या हम लोग कंपैरिजन कर सकते हैं, तो हम लोग कहेंगे कि सीओपी ऑफ एसी को अगर कंपेयर कर रहे हैं तो यहाँ टी लोअर है, ये आपको T higher minus T lower है, दोनों ही केस में आपको टी लोअर देखो, इसका 18 है उसका 0 है, लेकिन टी हाइयर देखो, टी हाइयर यहाँ भी 40 है, टी हाइयर यहाँ भी 40 है, मतलब कि टी हाइयर दोनों का क्या होगा, फिक्स होगा। और जब दोनों का टी हाइयर फिक्स है, आपको टी लोअर क्या है, कम है, तो आपको इसका टी लोअर ज्यादा है 18, उसका कम है, एसी के लिए टी लोअर ज्यादा है, ठीक है, ये ज्यादा है, देखो ये बढ़ेगा। अब ध्यान से देखो, हाइयर में से 18 घटेगा और हाइयर में से 40 में से 0 घटेगा, तो इधर वाले में लोअर ज्यादा मिलता, ठीक है, यहां पर लोअर बढ़ रहा है, हाइयर फिक्स है, इसलिए ये वैल्यू घटेगी तो सीओपी बढ़ेगी, और लोअर बढ़ रहा है तो सीओपी बढ़ेगी। मतलब आपको क्या पता चला कि सीओपी ऑफ एसी जो होता है वो ज्यादा होता है किससे, सीओपी ऑफ रेफ्रिजरेटर से। मतलब कि आप फ्रिज और एसी दोनों को सेम टाइम से चालू रखो और सेम देर तक चलाओ, तो आपको बिजली का बिल किसका ज्यादा आएगा, तो आपको पता चला कि फ्रिज का बिजली का बिल ज्यादा आएगा किससे, एसी के कंपैरिजन में। बताइए इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन तो बोलो। आपको ये बात समझ में आया कि एसी और रेफ्रिजरेटर में ज्यादा सीओपी किसका मिलता है, तो आपको एसी की सीओपी ज्यादा होती है, मतलब एसी जो है ना इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन कम करेगा और रेफ्रिजरेटर जो होगा वो इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन ज्यादा करेगा। बताइए इसमें कोई समझने में कोई दिक्कत, बोलिए, बताइए my dear, इसमें कोई दिक्कत? देखिए तो इसमें कोई प्रॉब्लम, ये समझ में आया आप लोगों को कंपैरिजन कि सीओपी ऑफ एसी में और सीओपी ऑफ रेफ्रिजरेटर में ज्यादा कौन होगा। इस तरीके के क्वेश्चन आपको बहुत आसानी से पूछे जाते हैं। और आप सब लोग लेक्चर को लाइक, देखो नोट्स बनाने की अभी जरूरत नहीं है, पहला जो लेक्चर है ना इसको तुम एज इट इज यहीं से ले लो, ठीक है, क्योंकि इसमें हम लोग नया कुछ नहीं बात कर रहे हैं, जो नई चीज है वो तो मैंने लिखी दी है, आप पीडीएफ वहां से डाउनलोड कर लो, वहां से आपको पता चल जाएगा, ठीक है। लेकिन हाँ, जब हम वीसीआरसी पढ़ाएंगे तो प्रॉपरली हम आपको लिखाएंगे और चीजों को बताएंगे कि देखो इसको ऐसे करना है, ये कंपैरिजन है, ये चीज है, ये सारी चीजें हम लोग वीसीआरसी में देखेंगे, ठीक है। तो घबराने की दिक्कत बात नहीं है। आप लोग लेक्चर को लाइक और शेयर जरूर कर दिया करो। देखो इतने सारे लोग लाइव हैं लेकिन लाइक बहुत कम लोगों ने किया है, लेक्चर को लाइक जरूर कर दो, ठीक है, क्लियर है। चलो <clears throat> तो आपको क्या पता चला कि एसी और रेफ्रिजरेटर में कंपैरिजन कर सकते हैं हम लोग। यहीं पर एक चीज और सीखते हैं जो कि अक्सर आपके एग्जामिनेशन में इस तरीके का सवाल आ जाता है, जैसे कि आपको कहा जाता है कि एक रूम है, ठीक है, एक क्लोज्ड रूम है और इस क्लोज्ड रूम में आपके पास एक क्या है, एक फ्रिज है, ठीक है, और इस फ्रिज का आपने क्या किया, जो gate है वो खोला और आपने gate बंद करना, आपने gate नहीं बंद किया और उसको भूल गए, ठीक है। आपका फ्रिज है ये और आपने क्या किया, इस फ्रिज का gate खोला है और इस फ्रिज का gate खोल करके आपने बंद नहीं किया है, ठीक है। तो आपको मान लीजिए सपोज that इस फ्रिज का gate खुला हुआ है, ठीक है, सपोज that इसका gate खोल दिया आपने और gate खोल करके छोड़ दिया। आपसे पूछा ये जाएगा कि ये बताइए ऐसा करने पर आपके रूम, ये है आपका रूम, ठीक है, सपोज that room है और आपको रूम का टेम्परेचर मान लीजिए कितना है, 30 डिग्री सेल्सियस है, और आपसे पूछा जाएगा कि अगर मान लो हमने फ्रिज खोला और फ्रिज का gate कर, बंद करना हम लोग भूल गए तो ये रूम जो है, इस रूम का टेम्परेचर बढ़ जाएगा कि घट जाएगा, जल्दी से बताओ। ये आपको क्या है, ये आपका है रेफ्रिजरेटर, ये आपका है रेफ्रिजरेटर, ठीक है। जल्दी से बताओ कि आपका जो रूम है ये रूम गर्म हो जाएगा कि ठंडा हो जाएगा, क्योंकि देखो जैसे ही तुम रूम को खोलोगे तो पहले क्या था कि ये जो रेफ्रिजरेटर है देखो ये काम करने के लिए वर्क इनपुट ले रहा है, ये उसका वर्क इनपुट है, ठीक है, और ये अपने रूम से क्या कर रहा है, ध्यान से देखो, ये है आपका रेफ्रिजरेटर, ठीक है, ये अपने स्टोरेज से हीट ले रहा था और कहां दे रहा था, अपने सराउंडिंग में हीट रिजेक्ट कर रहा था, और इसके लिए काम करने के लिए इसको वर्क आप दे रहे थे, रेफ्रिजरेटर का वर्क इनपुट। तो ये Q1 क्या कर रहा है, अपने सराउंडिंग में छोड़ रहा था, और ये जो Q1 है ये बराबर होता है Q2 plus WR के। इसका मतलब ये है कि Q1 ज्यादा होता है किससे, Q2 से। मतलब क्या है, देखो ये जो Q2 होगा, ये Q2 होगा आपका रेफ्रिजरेशन इफेक्ट, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट, या ये कहो कि ये जो Q2 होगा यही आपका हीट एब्जॉर्ब्ड पर सेकंड होगा, है ना, पर सेकंड होगा, ठीक है। लेकिन ये तब होगा जब आपका ये फ्रिज बंद था। अब मान लो फ्रिज बंद था तो ये अपने रूम से क्यू निकाल रहा था और बाहर क्या हीट कर रहा होगा, बाहर जो हीट रिजेक्ट कर रहा था वो था Q1। Q1 क्या है, Q1 है आपको heat rejected to the surrounding. अब जैसे ही आपने रूम को बंद रखा है और फ्रिज का गेट खोल दिया, अब पूरा का पूरा रूम ही उसका सिस्टम हो गया और वो इसी रूम से Q2 निकालेगा। देखो इस रूम से Q2 लेगा और इसी रूम में Q1 दे देगा। मान लो यहां से Q2 आपको ले रहा है और Q1 यहां दे रहा है। रूम से Q2 की वैल्यू मान लो कितना है, Q2 की वैल्यू है 10 डिग्री सेल्सियस और Q1 है आपको 15 डिग्री सेल्सियस। रूम से 10 डिग्री ठंडा करेगा रूम को और 15 डिग्री रूम में दे देगा, तो रूम क्या होगा, धीरे धीरे गर्म हो जाएगा, यानी कि temperature of room will increases, temperature of room will increases. और ये क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में बहुत बार पूछा गया है, बिल्कुल सही, ठीक है। तो आपको जब भी ऐसा सवाल आए कि ये बताइए कि एक रेफ्रिजरेटर है और उसको आपने रूम में खोल करके छोड़ दिया है, बंद करना आप भूल गए हो, तो आपके रूम का टेम्परेचर क्या होगा, वो आपके रूम का टेम्परेचर क्या कर देगा, बढ़ा देगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि जितना हीट लेगा उससे ज्यादा हीट रिजेक्ट कर देगा, वो भी उसी रूम के अंदर, ठीक है। क्लियर है? तो हम लोगों को सीओपी पता चल गया, सीओपी के बाद हम लोगों ने कुछ कंपैरिजन कर लिया, वो सारी चीजें पता चल गई। हीट पंप है, ये कुछ ऐसा होता है हीट पंप। हीट पंप में भी हम लोग क्या करते हैं, तो हम लोगों को हाई टेम्परेचर पर क्या रखना है, आपको रूम रखना है, उसको गर्म करने की जरूरत है, इसीलिए आपको क्यू हाइयर क्या है, ये आपका डिजायर्ड इफेक्ट है। क्लियर है? अब देखो आज जो उसके बाद हम लोग बात करेंगे वो बात करेंगे किस पर, हम लोग बात करेंगे रिवर्स्ड कार्नॉट साइकिल पर। क्यों बात करेंगे रिवर्स कार्नॉट साइकिल पर? क्योंकि देखो हम लोगों के रेफ्रिजरेशन और एयर कंडीशनिंग का जो बेसिक फंडामेंटल है, जो आइडियल से, अ, सर गैस के बारे में भी बता दो। <clears throat> कौन से गैस? देखो गैस की बात जो आप कर रहे हो वो है आपका गैस Refrigeration साइकिल में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। वैसे आपको बता दिया जाए कि रेफ्रिजरेंट के फॉर्म में हम लोगों को गैस के फॉर्म में अगर कोई गैस हम लोग यूज करते हैं तो वो होता है एयर, ठीक है। एसी एंड रेफ्रिजरेटर के गैस के बारे में जो गैस आप बोल रहे हो ना, बेसिकली वो रेफ्रिजरेंट है, और वो रेफ्रिजरेंट जो है वो आपको R eleven, R twelve, R twenty two, ये सारी चीजें <coughs> सॉरी देखिए, तो ये जो रेफ्रिजरेंट के बारे में है ना, पूरा का पूरा एक चैप्टर हम आपको पढ़ाएँगे। मैंने बोला है ना कि रेफ्रिजरेंट के बारे में पूरा का पूरा एक चैप्टर पढ़ाया जाएगा जिसमें हम आपको बताएँगे कि आर इलेवन का मतलब क्या है, आर ट्वेल्व का क्या मतलब है, तो आपको वो डिटेल में हम पढ़ाएँगे। इवन गैस Refrigeration साइकिल में हम लोग बताएँगे कि एयर को क्यों यूज करते हैं, तो वो हमारा पूरा एक चैप्टर है जिसमें हम लोग पढ़ेंगे। अभी हम लोग गैसेस के बारे में यहाँ पर इसीलिए डिस्कस नहीं कर रहे हैं। वहां पर हम आपको पहले तो टाइप ऑफ रेफ्रिजरेंट बताएँगे कि टाइप कौन कौन सा होता है, ठीक है। चलेगा सात आठ दिन चलेगा, वन वीक तो कम से कम चलेगा आरएसी, ठीक है। तो अब देखो रिवर्स कार्नॉट साइकिल जो है ये मेरा क्या होता है, ये मेरा ideal cycle for refrigeration system होता है। ये मेरा आइडियल साइकिल फॉर किसके लिए होता है, Refrigeration सिस्टम होता है। यानी कोई भी Refrigeration सिस्टम जो होगा उसके लिए जो हम लोग आइडियल साइकिल अज्यूम करेंगे वो आइडियल साइकिल मेरा कौन होगा, वो मेरा होगा रिवर्स कार्नॉट साइकिल, ठीक है। और रिवर्स कार्नॉट साइकिल में आपको यहां पर बस डायरेक्शन क्या होगा, चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो डायरेक्शन कैसे चेंज हो गया है, देखो हम लोग क्या दिखा रहे हैं कि वन से टू इधर आ रहे हैं, फिर टू से थ्री जा रहे हैं, थ्री से फोर है, फिर कहाँ जा रहे हैं, फोर से वन पर जा रहे हैं। तो बेसिकली हम लोगों को रिवर्स कार्नॉट साइकिल की अगर बात की जाए तो हम लोग इसमें टीएस डायग्राम पे ही हम लोग काम कर सकते हैं। तो देखो सपोज that ये मान लीजिए हमारा रिवर्स कार्नॉट साइकिल है जिसका हम टीएस डायग्राम आपको बना के दिखा रहे हैं। ये आपको उसका टीएस डायग्राम है, देखो, जिसमें कि हम लोग बात करेंगे, ये टी लोअर है, ये टी हायर है। देखिए हम लोग रिवर्स कार्नॉट की बात कर रहे हैं, तो हम लोग कहीं से भी रिवर्स कार्नॉट की बात अगर करते हैं तो हम लोगों को यहाँ पर जो डायग्राम बना इसी के डायग्राम के आधार पर अगर हम लोग देखें तो हम लोगों को देखो जो हीट एडिशन हो रहा है वो चार से वन पर हो रहा है। तो आपको ये हीट रिजेक्शन ये मेरा है चार, ये है वन, ये है टू, ये है थ्री। देखिए तो हमने क्या दिखाया कि आपको हीट रिजेक्शन जो हम लोग करेंगे वो यहाँ करेंगे और यहाँ हीट एब्जॉर्ब हो रहा है। देखिए तो ये जो हीट एब्जॉर्ब है ना, यही आपका क्या है, रेफ्रिजरेशन इफेक्ट है, जो कि आप अपने रूम से या स्टोरेज से लोगे, ठीक है। और ये क्यों रिजेक्ट कर रहे हो कहाँ, सराउंडिंग में। ये भी आपका PV to the power gamma constant है, ये भी आपका PV to the power gamma constant है। यहाँ पर आपका रिवर्सिबल कंप्रेशन है, रिवर्सिबल एडियाबेटिक कंप्रेशन प्रोसेस है। यहाँ पर आपका रिवर्सिबल एडियाबेटिक एक्सपेंशन प्रोसेस है। यही है मेरा रिवर्स कार्नॉट, जो कि आपको यहाँ पर दिखाया जा रहा है। Carnot cycle ideal power cycle and reverse Carnot ideal refrigeration cycle. बिल्कुल आईसी इंजन कब चलेगा भाई? आईसी इंजन को हम लोग स्टार्ट करेंगे, पहले आरएसी पढ़ेंगे, फिर power plant, then IC engine. IC engine में आपको बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो आईसी इंजन से पूछा जाता है और पावर प्लांट से पूछा जाता है। आरएसी से भी क्वेश्चन है लेकिन कंपेरेटिवली कम होता है। तो पहले हम लोग इसको कर रहे हैं, जल्दी से इसको कंप्लीट करके हम लोग पावर प्लांट और किसको बात करेंगे, आईसी इंजन को। तो ये है मेरा क्या, रिवर्स कार्नॉट। और रिवर्स कार्नॉट इसलिए बताया जाता है ताकि, क्योंकि ये आपको आइडियल रेफ्रिजरेशन साइकिल होता है, और इसलिए यहां पर आपसे अगर पूछा जाए कि रिवर्स कार्नॉट साइकिल किसको कहते हैं तो आप क्या बोलेंगे, आप कहेंगे कि ये एक आइडियल रेफ्रिजरेशन साइकिल है। सबसे पहला पॉइंट क्या लिखोगे कि ये एक आपका आइडियल रेफ्रिजरेशन साइकिल है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या लिखोगे कि इस साइकिल में हम लोगों को टू रिवर्सिबल, या फिर हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि reverse Carnot cycle, reverse Carnot cycle, Carnot cycle consist of, consist of four processes, और किन चार प्रोसेस से मिलके बनता है, ठीक है, consist of four processes in which, in which two processes are, दो प्रोसेस कैसे हैं, two processes are reversible adiabatic and another two is, another two process are, process are isothermal, ठीक है। तो आपको ये पता चला कि रिवर्स कार्नोट साइकिल जो है दो एडियाबेटिक और दो आइसोथर्मल से मिलके बनता है, जिसमें कि हीट रिजेक्शन और हीट आपको एडिशन दोनों ही आपको, ये लोअर टेम्परेचर कांस्टेंट लाइन है, ये आपको हायर टेम्परेचर कांस्टेंट लाइन है, इन दोनों के आधार पर होता है। तो इसलिए अगर आपको <clears throat> सपोज that अगर आपसे कोई कहे कि इसकी सीओपी निकाल के बताइए, तो COP of reversed Carnot cycle, RCC का मतलब रिवर्स कार्नोट साइकिल क्या होना चाहिए? आप कहोगे कि होना चाहिए refrigeration effect upon net work input, net work input होना चाहिए। अब देखिए रेफ्रिजरेशन इफेक्ट क्या है, इस डायग्राम में देखोगे तो तुम कहोगे कि सर रेफ्रिजरेशन इफेक्ट जो है यहाँ से जो क्यू एब्जॉर्ब किया जा रहा है यही मेरा रेफ्रिजरेशन इफेक्ट है। तो हम लोग इसको ऐसे लिख देंगे कि refrigeration effect upon work input. और रेफ्रिजरेशन इफेक्ट अगर हमको निकालना है तो सबसे पहले हम लोग बोल सकते हैं कि देखिए अगर डब्ल्यू नेट वर्क इनपुट अगर आपको निकालना है तो आप लिखोगे ना कि ये बराबर हो सकता है किसके, ये बराबर हो सकता है क्यू नेट के। ये कैसे पता चला, ये बताओ। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में क्या सिखाया था, for a cycle net heat net work आपस में क्या होगा, बराबर होगा। इसीलिए जब नेट वर्क आपको निकालना है तो तुम लिख दोगे क्यू वन से टू के दौरान प्लस क्यू टू से थ्री के दौरान प्लस क्यू थ्री से फोर के दौरान प्लस क्यू फोर से वन के दौरान। डायग्राम में देखो वन से टू कैसा प्रोसेस है, एडियाबेटिक, हीट नहीं होगा, तो तुम कहोगे कि सर वन से टू में कोई हीट नहीं मिलेगा। टू से थ्री, टू से थ्री देखो, टू से थ्री मेरा क्यू एब्जॉर्ब वाला फंडा है, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं क्यू एब्जॉर्ब, ठीक है, प्लस ये तीन से चार, फिर से आपको देखो तीन से चार एडियाबेटिक है, कोई हीट नहीं होगा, जीरो कर दिया। चार से एक क्या है, ये होगा आपका रिजेक्शन, और रिजेक्शन है इसलिए मैंने इसको क्या लिखा है, माइनस क्यू आर। तो आपको जो नेट वर्क होगा या वर्क इनपुट आपको मिलेगा, जो नेट वर्क इनपुट वो आपको कितने के बराबर मिलेगा, वो इसके बराबर मिलेगा। क्यू एब्जॉर्ब कितने के बराबर है, इसको हम लोग कहाँ से लिख सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं क्यू बराबर टी डी एस से लिख सकते हैं। देखो तो, तो हम लोग टी डी एस लिख देंगे क्यू एब्जॉर्ब में। टी कौन सा है, तो टी है आपका टी लोअर, और डी एस लिख दिया हमने, तो टी लोअर लिखा हमने, टी लोअर को टी लोअर लिखा, और डी एस कितना लिखा, डी एस है फाइनल इज थ्री माइनस टू, S three minus S two हमने इसको लिख दिया suppose that. Similarly Q rejection को हम लोग क्या लिखेंगे, क्यू रिजेक्शन को हम लिखेंगे, ध्यान से देखो, आपको इसको भी हम टी डी एस लिख सकते हैं, हाँ डायरेक्टली निकाल लेंगे हम लोग, ठीक है, लेकिन टी इसको क्या लिखेंगे, टी हायर और डी एस लिख देंगे। तो आपको टी हायर लिखा हमने, डी एस लिखा, टी हायर को टी हायर लिखा हमने, डी एस कितने के बराबर होगा, वो होगा आपको S one minus S four, S one minus S four के बराबर। और हमें डायग्राम से पता है कि फोर थ्री के बराबर है, वन टू के बराबर है, ठीक है। तो आपको, और ये चीज जो है क्यू रिजेक्शन है, ये निगेटिव होगा, ठीक है, तो इसलिए हम लोग क्या कर सकते हैं कि इसको निगेटिव दिखाने के लिए हम चाहें तो माइनस साइन बाहर ले लेंगे, ठीक है, या फिर माइनस साइन यहाँ पर आप दे दो इसको, क्या फर्क पड़ना है। तो आपको टी हायर बराबर क्या हो जाएगा, S three minus S two के बराबर मिलेगा, ठीक है, S two three minus S two के बराबर मिलेगा। देखो क्यू रिजेक्शन मिल गया, क्यू एब्जॉर्ब मिल गया, जब दोनों ही मिल गया है तो हम लोग क्या लिखेंगे, सी ओ पी बराबर क्या हो जाएगा, देखो आपको ऊपर में रखना है किसको, सी ओ पी बराबर देखो ऊपर में किसको रखना है, Refrigeration इफेक्ट को, और यही आपका क्या है, this is your refrigeration effect. तो हमने ऊपर लिख दिया T lower S three minus S two, देखो हमने लिख दिया, ठीक है। और नीचे में किसको लिखना है हम लोगों को, इन दोनों को अब हम लोग जोड़ करके लिख सकते हैं। तो हम लोगों को देखो दोनों जगह कॉमन क्या दिखेगा, कॉमन बाहर निकाल लेंगे और आपको टी हायर माइनस क्या लिख देंगे, टी लोअर लिख सकते हैं हम लोग। तो हम लोग इसको लिख सकते हैं कि T higher S three minus, देखिए इसको हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं, S three minus S two के बराबर, और इन दोनों को कैंसिल आउट कर दीजिए और COP of reverse Carnot cycle जो निकल के आया वो आया आपको T lower upon T higher minus T lower, यानी कि हम इसको one upon T higher upon T lower minus one भी लिख सकते हैं। तो अब हम लोगों को जब भी रिवर्स कार्नॉट की बात होगी तो रिवर्स कार्नॉट के लिए हम लोग क्या करेंगे, इस फार्मूले का इस्तेमाल करेंगे। और ये इसलिए निकाला है क्योंकि आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा कि COP of reverse Carnot किस बात पर निर्भर करती है। तो देखो कहीं पर भी यहाँ पर वर्किंग फ्लूइड के रिलेटेड कोई बात हुई नहीं आपको, तो आपको ये पता चला कि सर ये केवल टेम्परेचर लिमिट यानी सोर्स और सिंक के टेम्परेचर पर निर्भर करती है। तो यहाँ से आपको नोट पॉइंट में क्या लिखना है, ये लिखना है कि COP of reversed Carnot cycle, reversed Carnot cycle, reversed Carnot cycle only depends upon, only depends upon, upon temperature limits, only depend upon किसके ऊपर, टेम्परेचर लिमिट्स के ऊपर निर्भर करता है। क्लियर है, बताइए, क्योंकि आपके एग्जामिनेशन में अक्सर पूछा जाएगा। अब ये बताओ, जब ये टेम्परेचर लिमिट्स पर निर्भर करता है तो अब आपको हम एन नंबर ऑफ मान लो रेफ्रिजरेटर दे दें, ठीक है, हजार रेफ्रिजरेटर दे दें और सबको हम सेम टी हाई और सेम टी लोअर के बीच में रखें और सब रिवर्सिबल हो, तो सारे के सारे रेफ्रिजरेटर की जो सीओपी मिलेगी वो सेम मिलेगी या नहीं, बोलिए। अगर आपको हम एन नंबर ऑफ रेफ्रिजरेटर्स दे दिया जाए, ठीक है, आपको हम क्या कह रहे हैं, N number of, number of reversible refrigerator ले ले हम, रिवर्सिबल रेफ्रिजरेटर, और ये किसके बीच में काम करना चाहिए, तो working between, working between same temperature limits, same temperature limits, limits, then all n number of या n reversible refrigerator, reversible refrigerator have same COP, यानी कि सबकी सीओपी क्या होगी, सेम मिलेगी अगर हम टेम्परेचर लिमिट्स को अलग-अलग नहीं करेंगे तो, ठीक है। तो बेसिकली जब भी आपको बात हो किसकी, रिवर्स कार्नॉट की या फिर रिवर्सिबल रेफ्रिजरेटर की या फिर आइडियल रेफ्रिजरेटर की, हमेशा याद रखो जब भी आपसे कोई बोले कि रिवर्सिबल है या फिर आइडियल है या फिर रिवर्स्ड कार्नॉट है, ठीक है, या फिर आपसे कहा जाए मैक्सिमम सीओपी की बात हो रही है, तो आप समझ जाना कि ये सारे केसेस में हमेशा सीओपी का जो फार्मूला यूज करना है वो हमेशा टेम्परेचर लिमिट वाला ही यूज करना है। गलती से भी हम लोगों को क्यू वाला फार्मूला यूज नहीं करना है। तो जब भी हम रिवर्सिबल की बात करेंगे हमेशा कौन सा यूज करेंगे फार्मूला, हमेशा हम लोग टेम्परेचर लिमिट्स वाला फार्मूला यूज करने वाले हैं। बताइए इसमें कोई दिक्कत तो बोलो, क्योंकि देखो हमारा जो बेसिक फंडामेंटल होता है कार्नॉट साइकिल का वो यही होता है, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग बताओ कि इसमें कोई प्रॉब्लम तो बताओ।
ठीक है, तो आपको यहां से समझ में आ गया कि जब भी हम लोग रिवर्सिबल की बात करेंगे तो हम लोग टेम्परेचर लिमिट वाला फार्मूला यूज करेंगे। और इसी वजह से अगर मान लो आपसे कहा जाए रिवर्सिबल हीट पंप है, पहले भी पढ़ चुके हैं फिर से लिख दे रहे हैं, तो आप सीओपी का जो फार्मूला यूज करोगे रिवर्सिबल हीट पंप के लिए वो क्या यूज करोगे, वो आप यूज करोगे T higher upon T higher minus T lower, अगर हीट पंप है तो। और अगर आपसे रिवर्सिबल रेफ्रिजरेटर लिखेगा तब आप किसको यूज करोगे, तब आप यूज करोगे रिवर्सिबल रेफ्रिजरेटर जिसकी वैल्यू आप लिखोगे T lower upon T higher minus T lower. चाहो तो इसको तुम one upon T higher upon T lower minus one लिख सकते हो, चाहो तो तुम इसको one upon one minus T lower by T higher भी लिख सकते हो। क्लियर है? तो आपको <clears throat> हाँ साढ़े दस तक है क्लास, अभी इसमें एक छोटा सा टर्म और बताना है, इसके बाद आपका बेसिक इंट्रोडक्शन वाला पार्ट हम लोग फिनिश हो जाएगा और कल से हम लोग किसको पढ़ेंगे, वीसीआरसी से, यानी कल से आपका मेन टॉपिक हम स्टार्ट कर देंगे वेपर कंप्रेशन Refrigeration साइकिल। ठीक है, अब देखो ध्यान से यहां पर, अब इसके बाद हमने थोड़ा सा आपको रखा है यहां पर किसको, प्योर सब्सटेंस को। क्यों लिया है प्योर सब्सटेंस को, उसके पीछे रीजन ये है कि देखो जब भी हम लोग प्योर सब्सटेंस की बात करते हैं तो प्योर सब्सटेंस का मतलब ये होता है कि हम लोग कहीं ना कहीं कंपाउंड की बात कर रहे हैं या ऐसे मैटर की बात कर रहे हैं। Sir in these cases we can use both formula because both are for the reversible ना। देखो आपको टेम्परेचर लिमिट वाला formula is used only for reversible, याद रखो टेम्परेचर वाला formula, these formula are only for किसके लिए, ये फार्मूला है only for reversible, reversible heat pump and refrigerator. लेकिन आपको क्यू वाला यानी हीट वाला जो फार्मूला होता है वो वैलिड फॉर दोनों होता है। मतलब सुनो, टेम्परेचर वाला स्पेशली डिजाइंड फॉर रिवर्सिबल है, ये दोनों में नहीं लग सकता। लेकिन हाँ हीट वाला फार्मूला होता तो वो तुम दोनों में लगा सकते हो। ठीक है, इस चीज को समझो। ठीक है, तो आपको हीट वाला फार्मूला जो होता है वो आप दोनों में लगा सकते हो, आइदर रिवर्सिबल इरिवर्सिबल, कुछ ना लिखे तो भी लगा देंगे, ठीक है। लेकिन अगर उसने मेंशन कर दिया तो आपको हमेशा फिर रिवर्सिबल वाला यानी कि टेम्परेचर लिमिट वाला ही फार्मूला लगाना है, तो इस चीज का ध्यान रखिएगा, ठीक है। Temperature limit formula only for reversible, या बिल्कुल ये तो हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं, सेकंड लॉ में ये चीज बता चुके हैं ना कौशल, आप बेसिक थर्मो को नहीं पढ़े हो क्या? थोड़ा सा बेसिक थर्मो आप वहां देख लेना बच्चे, ठीक है। चलिए अब देखो यहाँ पर प्योर सब्सटेंस को क्यों रखा है मैंने, प्योर सब्सटेंस को इसलिए रखा है क्योंकि हम आपको ये बता सकें कि देखो जब भी प्योर सब्सटेंस की बात करते हैं हम लोग, तो हम लोगों को इस तरीके से डोम चलता है। That is क्या है, that is की हम लोगों के पास जब भी प्योर सब्सटेंस होगा तो प्योर सब्सटेंस के केस में इस तरीके का आपको डोम बनेगा, जिसमें हम लोग कांस्टेंट प्रेशर लाइन को जब भी ड्रॉ करेंगे, कांस्टेंट प्रेशर लाइन इस तरीके से ड्रॉ की जाएगी, ठीक है। तो कांस्टेंट प्रेशर लाइन इस तरीके से आपको ड्रॉ की जाएगी बेसिकली। कोई बात नहीं, हम लोग दोबारा से देख लेते हैं। ये हम लोग पहले भी देख चुके हैं, ये हम लोग पहले भी देख चुके हैं, दोबारा से देख रहे हैं, इसको भूलना नहीं है कि कांस्टेंट प्रेशर लाइन कैसे दिखाई जाती है आपको। कांस्टेंट प्रेशर लाइन जब भी दिखाई जाएगी आपको वो इस तरीके से दिखाई जाएगी, ठीक है। देखिए ये आपको कांस्टेंट प्रेशर लाइन है, ये हमारा टीएस डायग्राम है, ये हमारा कांस्टेंट प्रेशर लाइन है, ये हम लोगों को पता है। ये इसलिए आप सर थर्मोडायनेमिक्स की कंबाइंड पीडीएफ प्रोवाइड करा दो प्लीज। आपको डेली का लेक्चर का शायद पीडीएफ आया होगा ना, चलो ठीक है मैं बात करता हूं, अगर वो कंबाइंड हो पाता है तो आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है, वो हम लोग बात करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब देखो ध्यान से, कांस्टेंट प्रेशर लाइन जो है ये है आपका प्रेशर कांस्टेंट लाइन जो कि प्योर सब्सटेंस का जाता है। इसीलिए इसको बताया जा रहा है क्योंकि आप एक चीज याद रखना है कि कभी भी इसमें never use PV is equal to MRT, never use PV is equal to MRT, मतलब आइडियल गैस का इक्वेशन कभी भी प्योर सब्सटेंस में यूज नहीं करना है आप लोगों को। पूरे के पूरे आरएसी का ये बेसिक फंडामेंटल बता रहे हैं, पूरे आरएसी में कभी भी आप PV is equal to MRT का यूज नहीं करेंगे। और प्योर सब्सटेंस देखो ऑलरेडी हम पढ़ा चुके हैं, ये बस इसलिए बता रहे हैं ताकि आपको ये चीज बता सके कि देखो पॉइंट ए जो है, बी जो है, सी है और डी है और एक पॉइंट ई है। आप लोगों को मैंने A B C D E हर पॉइंट पर क्या निकालना सिखाया था, हर पॉइंट पर मैंने एंथैल्पी और एंट्रोपी को निकालना सिखाया था। आपका होमवर्क रहेगा कि आप लोग इनके हर पॉइंट पर एंथैल्पी और एंट्रोपी को लिखना सीखेंगे। जाइएगा बेसिक थर्मो के लास्ट लेक्चर में देख करके आइएगा कैसे लिखा था। दूसरा आपका होमवर्क क्या रहेगा, आपका होमवर्क रहेगा कि ड्राइनेस फ्रैक्शन को आप देख करके आएंगे, ठीक है, ड्राइनेस फ्रैक्शन, ठीक है। ड्राइनेस फ्रैक्शन को ही एक और नाम से जानते हैं, क्या चीज, क्वालिटी ऑफ मिक्सचर। हम लोगों को पता होता है ना कि ड्राइनेस फ्रैक्शन का मतलब क्या था, ड्राइनेस फ्रैक्शन का मतलब होता था mass of vapour divided by mass of vapour plus mass of liquid. तो आपका ये था ड्राइनेस फ्रैक्शन। और अगर आपको इस ड्राइनेस फ्रैक्शन को वन में से घटाते थे तो हमको वाई मिलता था, और इस वाई को हम लोग क्या कहते थे, this is called wetness fraction. तो अगर मान लो कभी एग्जाम में ड्राइनेस फ्रैक्शन ना लिख करके वेटनेस फ्रैक्शन लिख दिया जाए तो इसका मतलब है कि उसने वाई के बारे में पूछा है, ठीक है। कि कंबाइंड पीडीएफ, हाँ कंबाइंड पीडीएफ का कोशिश करेंगे my dear, लेकिन आप लोगों को बेसिक थर्मो का क्या करना है, बेसिक थर्मो में जाके प्योर सब्सटेंस को थोड़ा देख करके आना है, क्योंकि वीसीआरसी में फिर हम दोबारा से एंथैल्पी एंट्रोपी निकालना नहीं सिखाएंगे। अगर हमें यूज होगा हम डायरेक्ट लिख देंगे, आपको समझ जाना है कि ये मैंने कैसे लिखा है, वो तब पता चलेगा आप बेसिक थर्मो को देख करके आएंगे। क्लियर है? तो आप लोग इसके अलावा और क्या जानते थे कि ये मेरा कौन सा लाइन होता था, ये मेरा सैचुरेटेड लिक्विड लाइन था, और ये वाला मेरा क्या था, ये था मेरा सैचुरेटेड वेपर लाइन था। और सैचुरेटेड लिक्विड लाइन पर ड्राइनेस फ्रैक्शन जीरो होता है, सैचुरेटेड वेपर लाइन पर ड्राइनेस फ्रैक्शन की वैल्यू वन होती है, और वेट रीजन में जीरो से वन के बीच में लाई करती है ड्राइनेस फ्रैक्शन। ये सारी चीजें हम लोगों ने देख ली थी। तो आपका होमवर्क ये रहेगा कि आपको प्योर सब्सटेंस क्या करना है, रिवाइज करके कल आना है, क्योंकि कल से हम लोग अपना मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट करेंगे। और वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या होगा, वो होगा आपका वीसीआरसी। और उससे पहले एक बार फिर से आप लोग, जो लोग भी आपको जयपुर में अवेलेबल है, राजस्थान में अवेलेबल है, आप लोग तीन तारीख को ये करियर गाइडेंस सेमिनार अटेंड कर सकते हैं। उस दिन आप लोगों की हमसे मुलाकात भी हो सकती है कि हम लोग मिल करके भी डिस्कस कर सकते हैं, सारे फैकल्टी पैनल से मुलाकात होगी, आपके करियर के रिगार्डिंग बात होगी। तो आप लोग इसको जरूर अटेंड करें और आप लोग इसको शेयर कर सकते हैं, ठीक है। सर बेसिक में आठ लेक्चर पढ़े हैं, साथ में एप्लीकेशन नहीं पढ़ सकते? पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा, लेकिन आप प्योर सब्सटेंस वहां पढ़ करके आओ, थोड़ा सा लास्ट का दो लेक्चर पढ़ करके आओ, सबसे लास्ट का, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं, छोड़ो मत, साथ के साथ पढ़ोगे, कोई डाउट आएगा क्लियर करते रहना, करवा देंगे आपको, ठीक है। तो आपको ये सेमिनार है जो कि कहाँ होगा, जयपुर में हो रहा है, हिंडन हाइट्स में, ठीक है, जो कि आपको हेल्पलाइन नंबर भी दिया हुआ है। जो लोग जयपुर में अवेलेबल है, राजस्थान में अवेलेबल है, वो लोग इस सेमिनार को जरूर अटेंड करेंगे, क्योंकि अब हम लोग एक ऑफलाइन सेंटर भी यहाँ पर ओपन करने वाले हैं। ऑफलाइन सेंटर के देखो फायदे क्या होते हैं कि टीचर के साथ आपका डायरेक्ट इंटरेक्शन हो जाता है, और डायरेक्ट इंटरेक्शन होने के कारण आप अपने डाउट्स और भी बहुत सारी चीजें हैं जो आप टीचर से डायरेक्टली पूछ लेते हो। ऑनलाइन में कई बार क्या होता है, थोड़ा सा कम्युनिकेशन गैप हो जाता है, तो ये प्रॉब्लम होती है। और दूसरी चीज ऑफलाइन क्लास में क्या है कि आपका टाइम यूटिलाइज होता है, आप फिक्स टाइम पर आपको पता, ऐसा तो है नहीं कि उसमें आपको दोबारा लेक्चर मिलेगा, तो आपका एक रूटीन बन जाता है, एक अच्छा संगत बनेगा, कॉम्पिटिटिव माहौल मिलेगा, ये सारी चीजें होती हैं। तो आप लोग कोशिश जरूर करेंगे कि इसको अगर अटेंड कर सकते हैं तो अटेंड करें। तो चलिए कल मिलते हैं ठीक नौ बजे, और कल से हम वीसीआरसी शुरू करेंगे और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिससे आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो चलिए लेक्चर को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, अपने दोस्तों तक फैला जरूर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं कल, तब तक के लिए good bye, take care, best of luck and जय हिंद।